हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी। फ्रेंड्स, अभी तक हम क्लास सिक्स का, सेवेंथ की, एट्थ की एनसीईआरटी कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है भारत आकार और स्थिति, यानी आज हम भारत के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। भारत आकार और स्थिति। भारत विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में से एक है। पिछले पाँच दशकों से भारत में पाँच दशकों से भारत ने सामाजिक आर्थिक रूप से बहुमुखी उन्नति की है। कृषि, उद्योग, तकनीकी और सर्वांगीण आर्थिक विकास में अद्भुत प्रगति हुई है। भारत का विश्व इतिहास में भी बहुत बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। स्थिति। भारत एक विशाल देश है। यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। चित्र संख्या 1.1 और इसका मुख्य भाग स्थित है। इसका मुख्य भाग आठ डिग्री चार सेकंड उत्तर से सैंतीस डिग्री छः छः सेकंड उत्तर अक्षांश तक तथा अड़सठ डिग्री सात सेकंड पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस सेकंड पूर्व देशांतर तक है। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में देश को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। मुख्य भूभाग दक्षिण पूर्व में अंडमान निकोबार द्वीप समूह, बंगाल की खाड़ी तथा दक्षिण पश्चिम में लक्षद्वीप समूह, अरब सागर स्थित है। एटलस की सहायता से इन द्वीपों का विस्तार ज्ञात कीजिए। अपने एटलस में आप इन दोनों द्वीपों को देखिएगा और इनके बारे में और जानकारी इकट्ठा कीजिएगा। क्या आप जानते हैं भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिणी बिंदु जो इंदिरा पॉइंट कहा जाता था, सन 2004 में सुनामी लहरों के कारण समुद्र में जलमग्न हो गया। यानी जो भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु था जिसे हम इंदिरा पॉइंट कहते हैं, वह 2004 की सुनामी में डूब गया था। देखते हैं आकार। आकार। भारत के भूभाग भूभाग का कुल क्षेत्रफल लगभग 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4 प्रतिशत है। चित्र संख्या 1.2 से स्पष्ट स्पष्ट है कि भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। भारत की स्थल सीमा रेखा लगभग 15,200 किलोमीटर और समुद्री तट रेखा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह के साथ 7,516.6 किलोमीटर है। भारत के उत्तर पश्चिमी उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीनतम बलित पर्वत है। नवीनतम बलित पर्वत है। इसके दक्षिणी दक्षिण का भूभाग उत्तर में चौड़ा और 22 डिग्री उत्तर अक्षांश में हिंद महासागर की ओर सकरा होता गया है। इसके पश्चिम में अरब सागर तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी स्थित है। चित्र संख्या 1.3 में देखिए कि अक्षांश और देशांतर का विस्तार लगभग 30 डिग्री है, परंतु फिर भी पूरब पश्चिम का विस्तार उत्तर दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा कम प्रतीत होता है। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर है। अतः साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर रेखा को भारत का मानक याम्योत्तर माना जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर से गुजरती है। यानी जो भारत की मानक याम्योत्तर रेखा है वह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से होकर गुजरती है। अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन और रात की अवधि पर पड़ता है, यानी अक्षांश का प्रभाव जो है वह दिन और रात की अवधि पर भी पड़ता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिएगा कि जो भारत, जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्व देशांतर को भारत की मानक याम्योत्तर क्यों माना जाता है, क्यों माना गया है? कन्याकुमारी और कश्मीर में दिन रात की अवधि में अंतर क्यों है? तो इसका आंसर आप लोग हमें दीजिएगा। भारत तथा विश्व। भारत भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम के मध्य में स्थित है। भारतीय भूभाग एशिया महाद्वीप का दक्षिणी विस्तार है। हिंद महासागर जो कि पश्चिम में यूरोपीय देशों और पूर्वी एशियाई देशों को मिलाता है, भारत को केंद्रीय स्थिति प्रदान करता है। देखिए, दक्षिण दक्षिण का पठार हिंद महासागर में शीर्षवत फैला हुआ है और पश्चिम एशिया, अफ्रीका, यूरोप के देशों के साथ साथ पूर्वी एशिया के देशों में भी पूर्वी तट के माध्यम से निकटतम संबंध बनाए हुए है। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा भारत जैसी नहीं है। भारत इसी महत्वपूर्ण स्थिति के कारण इसके एक महासागर का नाम रखा गया, यानी हिंद महासागर।
क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं सन उन्नीस सौ उनहत्तर में स्वेज नहर के खुलने से भारत और यूरोप के बीच की दूरी सात हज़ार किलोमीटर कम हो गई थी। यानी अठारह सौ उनहत्तर में जब स्वेज नहर खुली, उसके बाद भारत और यूरोप के बीच व्यापार होने लगा और इनकी दूरी जो है सात हज़ार किलोमीटर कम हो गई। चलिए यहाँ पे मैप देख लेते हैं। ये विश्व का मैप है, यह विश्व का मैप है। यहाँ आपका हो गया प्रशांत महासागर, ये उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिक महासागर, यूरोप, एशिया, सबसे बड़ा द्वीप है एशिया, महाद्वीप एशिया, अफ्रीका, ये हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, ऑस्ट्रेलिया, ये विषुवत रेखा ज़ीरो डिग्री। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे देशों को दिखाया गया है उनके क्षेत्रफल के अनुसार। तो यहाँ सबसे बड़ा क्षेत्रफल रूस का है, उसके बाद कनाडा का, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, उसके बाद ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, भारत। भारत का क्षेत्रफल विश्व में सातवें नंबर पर है। यहाँ भारत का नक्शा दिया गया है, इसको देखते हैं। यहाँ पे यही भारत का विस्तार दिया गया है। इसकी जो लंबाई है कुल 2933 किलोमीटर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। उसके बाद क्या कहते हैं कि ये आपकी मानक याम्योत्तर रेखा साढ़े बयासी डिग्री। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ जो अंतर्राष्ट्रीय मार्ग से व्यापार किया जाता है वह सब व्यापार के रास्ते को दिखाया गया है। भारत का विश्व के देशों के साथ संपर्क युगों पुराना है, परंतु यह संबंध समुद्री जलमार्गों की अपेक्षा भूभागों से होकर था। उत्तरी पर्वतों के दर्रों से अनेक यात्री प्राचीन काल में भारत आए, जबकि समुद्री मार्ग बहुत बहुत समय तक ज्ञात नहीं थे, यानी बहुत समय तक समुद्री मार्ग का पता नहीं चल पाया था।
इन मार्गों से प्राचीनतम समय से विचारों और वस्तुओं का आदान प्रदान होता रहा है। भारत का पश्चिमी, मध्य और पूर्वी एशिया तथा दक्षिण एशिया के पड़ोसी देशों के साथ एक अद्भुत संपर्क रहा है। इसी प्रकार उपनिषदों के विचार, रामायण और पंचतंत्र की कहानियाँ, भारतीय अंक एवं दशमलव प्रणाली आदि संसार के विभिन्न भागों तक पहुँच सके। मसाले, मलमल आदि कपड़े तथा व्यापार के अन्य सामान भारत में विभिन्न देशों को ले जाए जाते थे, विभिन्न देशों से ले जाए जाते थे। ले जाए जाते थे। इसके विपरीत यूनानी स्थापत्य कला तथा पश्चिमी एशिया की वास्तुकला के प्रतीक मीनारों तथा गुंबदों का प्रभाव हमारे देश के विभिन्न भागों में देखा गया है। अब आइए देखते हैं पड़ोसी देश। भारत के पड़ोसी देश। भारत का दक्षिण एशिया में एक महत्वपूर्ण स्थान है। भारत में 28 राज्य, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। चित्र संख्या 1.5। यहाँ पे कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और उसके बाद इसको आप सर्च करेंगे या फिर खोजेंगे तो इससे आपको क्या होगा कि याद हो जाएगा। तो इसका आंसर आप हमें ज़रूर दीजिएगा। प्रश्न क्या है कि पश्चिमी और पूर्वी तटों पर केंद्र शासित क्षेत्रों की संख्या कितनी, ये बताइए। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा और सबसे छोटा राज्य कौन सा है, ये बताइएगा। कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय समुद्र, अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा समुद्र तट को स्पर्श नहीं करते, ये भी बताइएगा। जो पाकिस्तान, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश की सीमाओं को छूने वाले राज्यों को चार वर्गों में विभाजित कीजिए। उन राज्यों को एक वर्ग में रखिए जिनकी सीमाएँ पाकिस्तान से मिलती हैं। इसी तरह अन्य शेष वर्ग बनाइए। इन सबका उत्तर आप हमें जरूर दीजिएगा कमेंट में। भारत की भूमि की सीमाएँ उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान, यानी उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, उत्तर में चीन, चीन के साथ तथा नेपाल के साथ और भूटान के साथ लगती हैं, यानी उत्तर में चीन, नेपाल और भूटान के साथ लगती है। पूर्व में म्यांमार और बांग्लादेश के साथ।
यहाँ पे देखिए दिखाया गया है, यहाँ चीन, नेपाल, भूटान, उसके बाद बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यह सब भारत के पड़ोसी देश हैं। और यहाँ से हो गया श्रीलंका। अब देखते हैं क्या आप जानते हैं, क्या आप जानते हैं सन उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व भारत में दो प्रकार के राज्य थे, प्रांत और रियासत। वायसराय द्वारा नियुक्त अंग्रेज अधिकारी प्रांतों पर शासन करते थे और रियासतों का शासन स्थानीय शासकों द्वारा पैतृकता, पैतृकता के आधार पर अंग्रेजी शासकों की प्रभुसत्ता और मानकर स्वायत्तता से किया जा, जाता था। दक्षिण में समुद्र पार हमारे पड़ोसी हमारे पड़ोसी दो द्वीप समूह राष्ट्र हैं, श्रीलंका और मालदीव। भारत और श्रीलंका के बीच में छोटी समुद्री पाक जल संधि तथा मन्नार की खाड़ी है। मालदीव लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है। मालदीव जो है लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है। अपने पड़ोसी देशों के साथ भारत के भौगोलिक और ऐतिहासिक संबंध बहुत अच्छे रहे हैं। अपने एटलस में एशिया के मानचित्र मानचित्र में देखा कि भारत कैसे अलग दिखाई देता है। क्या आप जानते हैं स्कूल भुवन एक पोर्टल है जो देश के प्राकृतिक संसाधनों संसाधनों, पर्यावरण और सतत विकास में उनकी भूमिका के बारे में छात्रों के बीच जागरूकता लाने के लिए मानचित्र आधारित शिक्षा प्रदान करता है। तो इसके बाद यह इम्पोर्टेंट नहीं है। देखते हैं कुछ अभ्यास प्रश्न दिया गया है, इसको कर लेते हैं। सही उत्तर का चयन करना है। तो कर्क रेखा किन राज्य से, किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है। यानी भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? तो ये हो जाएगा ये पहला सत्तानवे डिग्री पच्चीस सेकंड पूर्वी देशांतर। यहाँ पे है कि उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल, सिक्किम, नेपाल, सिक्किम की सीमाएँ किस देश के साथ छूती हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नेपाल। ग्रीष्मावकाश में यदि आप कवरत्ती जाना चाहते हैं तो किस केंद्र शासित प्रदेश में जाएँगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लक्षद्वीप।
इसका उत्तर हो जाएगा लक्षद्वीप। मेरे एक ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती, आप बताइए वह कौन सा देश है? इसका हो जाएगा ताजिकिस्तान, क्योंकि इसकी सीमा भारत के साथ नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो फ्रेंड्स, यह चैप्टर बहुत छोटा था, आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि हमारा सेशन कैसा लगता है आपको। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Hello friends, good morning. कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT GEOGRAPHY. इस टाइम हम class9 की एनसीईआरटी पढ़ चुके हैं, जिसमें से हम पहला चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। फ्रेंड्स, आज हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है भारत का भौतिक स्वरूप। भारत का भौतिक स्वरूप, चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत का विभिन्न जैसा कि आप जानते हैं कि भारत विभिन्न स्थलाकृतियों वाला एक विशाल देश है। आप किस प्रकार के क्षेत्र या भूभाग में रहते हैं? यदि आप मैदानी क्षेत्र में रहते हैं तो आप वहाँ के दूर तक फैले विशाल मैदानों से परिचित होंगे। यदि पर्वतीय क्षेत्र के निवासी हैं तो आप पर्वतीय ढलानों और घाटियों से भली-भांति परिचित होंगे। वास्तव में हमारे देश में हर प्रकार की भू आकृतियाँ पाई जाती हैं, जैसे पर्वत जैसे पर्वत, मैदान, मरुस्थल, पठार, द्वीप समूह इत्यादि। भारत की भूमि बहुत अधिक भौतिक विविधताओं बहुत अधिक भौतिक विभिन्नताओं को दर्शाती है। भूगर्भीय तौर पर प्रायद्वीपीय पठार पृथ्वी प्रायद्वीपीय पठार पृथ्वी की सतह का प्राचीनतम भाग है। यानी जो प्रायद्वीपीय पठार है यह बहुत पहले से ही है। इसे इसे भूमि का एक बहुत बड़ा स्थिर भाग माना जाता है, परंतु हाल के भूकंपों ने इसे गलत साबित किया है। हिमालय एवं उत्तरी मैदान हाल ही में बनी स्थलाकृतियां हैं। भूगर्भ वैज्ञानिकों के अनुसार हिमालय पर्वत एक अस्थिर भाग है। हिमालय की पूरी पर्वत श्रृंखला एक युवा पर्वत श्रृंखला एक युवा स्थलाकृति को दर्शाती है, जिसमें ऊँचे शिखर, गहरी घाटियाँ तथा तेज बहने वाली नदियाँ तेज बहने वाली नदियाँ हैं। तेज बहने वाली नदियाँ हैं। उत्तरी मैदान जलोढ़ निक्षेपों से बना है। प्रायद्वीपीय पठार आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों शैलों वाली कम ऊँची पहाड़ियों एवं चौड़ी घाटियों से बना है। यानी जो प्रायद्वीपीय पठार है आग्नेय और रूपांतरित शैलों से बना है।
अब देखते हैं मुख्य भौगोलिक वितरण। यहाँ पे मैप दिया गया है, हम इसको देख लेते हैं। फ्रेंड्स, मैप को आप बहुत अच्छे से तैयार कीजिए क्योंकि इससे क्वेश्चन सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए पामीर की ग्रंथि हो गई। यहाँ पे एक कुनलुन कुनलुन श्रेणी है जो कि यह तिब्बत में पड़ती है, यानी चाइना में। ये काराकोरम दर्रा है, काराकोरम दर्रा। यहाँ से देखेंगे तो यहाँ काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, शिवालिक, इसको नॉर्थ टू साउथ तैयार कर सकते हैं आप, जैसे काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, शिवालिक श्रेणी। यहाँ पे राकापोसी, नंगा पर्वत, जोजिला दर्रा, इसके बाद केटू, गाडविन आस्टिन, यहाँ बारालाचाला, शिपकिला, कामेत, नंदा देवी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मानसरोवर झील, कैलाश श्रेणी। इसके बाद इधर आ जाते हैं नेपाल साइड में, मकालू, एवरेस्ट पर्वत, कंचनजंगा, बूमला, उसके बाद यहाँ पे बोमडिला दर्रा, उसके बाद डाफला, उसके बाद नामचा बरुआ, पटकाई बूम। पटकाई बूम जो है ये पूर्वी भाग में पाई जाती है। इसको बहुत अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे आप ये सुलेमान श्रेणी, हिंदू कुश। अगर हम नॉर्थ टू साउथ देखें, साउथ, तो यहाँ से हम पहले देखेंगे कि Karakoram, Ladakh, Zanskar, Shivalik, north to south. यहाँ पे जो है राकापोशी, नंगा पर्वत, उसके बाद यहाँ पे केटू, यानी केटू राकापोशी नंगा के बीच में पड़ेगा। इसके बाद इधर पे हो जाएगा, देखेंगे west to east, west to east. तो वेस्ट टू ईस्ट में हो जाएगा कि पहले कौन सा पड़ रहा है, यहाँ से देखते हैं, नंगा पर्वत, यहाँ पे कामेत, नंदा देवी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, एवरेस्ट, मकालू, कंचनजंगा और उसके बाद पटकाई बूम, नामचा बरुआ। अब नदियों की स्थिति देख लेते हैं।
अब आगे देखते हैं। इस उत्तर दक्षिण के अतिरिक्त हिमालय को पश्चिम से पूर्व तक स्थित क्षेत्रों के आधार आधार पर भी विभाजित किया गया है। इन वर्गीकरणों को नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर किया गया है। उदाहरण के लिए सतलुज तथा सिंधु के बीच स्थित हिमालय को पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है, यानी सिंधु और सतलज के बीच जो है उसे हम पंजाब हिमालय पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। लेकिन पश्चिम से पूर्व तक क्रमशः इसे कश्मीर तथा हिमाचल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। सतलुज तथा काली नदियों के बीच स्थित हिमालय को किमाऊ, कुमाऊं हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। काली तथा तीस्ता नदियों, नदियाँ नेपाल हिमालय का हिमा, नेपाल हिमालय का एवं तीस्ता एवं दिहांग असम हिमालय का सीमांकन करती हैं। हिमालय के कुछ क्षेत्रीय नाम पता कीजिए, यानी अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से जाना जाता है, इसको आप बताइएगा। ब्रह्मपुत्र हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनाती है। दिहांग महाखड्ड गार्ज के बाद हिमालय दक्षिण की ओर तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के सीमा के साथ फैल जाता है। पूर्वी सीमा सीमा के साथ फैल जाता है। इसे पूर्वांचल या पूर्वी पहाड़ियों तथा पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। ये पहाड़ियाँ उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती हैं तथा मज़बूत बलुआ पत्थरों जो अवसादी शैल हैं से बनी हैं। ये घने जंगलों से ढकी हैं तथा अधिकतर समानांतर श्रृंखलाओं एवं घाटियों के रूप में फैली हैं। पूर्वांचल में पटकाई, नागा, मिजो तथा मणिपुर पहाड़ियाँ शामिल हैं। ये सब पूर्व में स्थित हैं भारत के। अब हम बात करते हैं उत्तरी मैदान। उत्तरी मैदान। उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदी प्रणालियों, सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों से बना है। यह मैदान जलोढ़ मृदा से बना है। लाखों वर्षों से हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन द्रोणी में जलोढ़ों का निक्षेप हुआ, जिससे इन उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर है। यह मैदान लगभग 2400 किलोमीटर लंबा एवं 240 से 240 से 300 300 किलोमीटर चौड़ा है। यह सघन जनसंख्या वाला भौगोलिक क्षेत्र है। समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी की उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि के दृष्टिकोण से भारत का अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र है, यानी उत्तरी मैदान जो है। उत्तरी भागों से आने वाली नदियाँ निक्षेपण कार्य में लगी हैं। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणामस्वरूप नदी नदी द्वीपों का निर्माण होता है। यहाँ पे देखिए, क्या आप जानते हैं? क्या आप जानते हैं ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित मजोली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जहाँ लोगों का निवास है। मजोली में जो विश्व का सबसे बड़ा सबसे बड़ा नदी द्वीप है।
नदी द्वीपों का निर्माण होता है। ए, अब ये देखते हैं। ये नदियाँ अपने निचले भाग में गाद एकत्र हो जाने के कारण बहुत सी धाराओं में बट जाती हैं। इन धाराओं को वितरिकाएँ कहते हैं। यानी नदियाँ जो होती हैं निचले भाग में जब गाद एकत्र हो जाता है उसके कारण यह बहुत सी धाराओं में बट जाती हैं। इन्हीं धाराओं को हम वितरिकाएँ कहते हैं। यहाँ पे देखते हैं, क्या आप जानते हैं दोआब का अर्थ? दोआब का अर्थ है दो नदियों के बीच का भाग। दोआब दो शब्दों से मिलकर बना है, दो दोआब अर्थात पानी। इस प्रकार पंजाब भी दो शब्दों से मिलकर बना है। पंच का अर्थ है पांच, आब का अर्थ है पानी, यानी पंच पानी, यानी पांच पानी पंजाब को कहा जाएगा। उत्तरी मैदान को मोटे तौर पर तीन उपवर्गों में विभाजित किया गया है। उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को पंजाब का मैदान कहा जाता है। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाए गए इस मैदान का बहुत बड़ा भाग पाकिस्तान में स्थित है। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज हिमालय से निकलती हैं। जो सिंधु की सहायक नदियां हैं झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज हिमालय से निकलती हैं। मैदान के इस भाग को दोआब की संख्या मैदान के इस भाग में दोआबों की संख्या बढ़ जा, बढ़ जाती है। गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तीस्ता नदियों के बीच है। यह उत्तरी भाग हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिम बंगाल में फैला है। ब्रह्मपुत्र का मैदान इसके पूर्व विशेषकर असम में स्थित है। उत्तरी मैदान की व्याख्या सामान्यतः इसके उच्चावचों में बिना किसी विविधता वाले समतल स्थल के रूप में की जाती है। यह सही नहीं है। इन विस्तृत मैदानों की भौगोलिक आकृतियों में भी विविधता है। आकृतिक विभिन्नता के कारण उत्तरी मैदानों को चार भागों में विभाजित किया जा सकता है। नदियां पर्वतों के बीच एक नदियां पर्वतों के उतरते समय पर्वतों के नीचे उतरते समय शिवालिक के ढाल पर आठ से सोलह किलोमीटर के चौड़ी पट्टी में गुहिका का निक्षेपण करती हैं। इसे भाबर के नाम से जाना जाता है। सभी सरिताएं इस भाबर पट्टी में विलुप्त हो जाती हैं। इस पट्टी के दक्षिण में ये सरिताएं नदियां पुनः निकल निकल जाती निकल आती हैं एवं नम तथा दलदली क्षेत्र का निर्माण करती हैं, जिसे तराई कहा जाता है। यह वन्य प्राणियों से भरा घने जंगलों का क्षेत्र है। बंटवारे के बाद पाकिस्तान से आए शरणार्थियों को कृषि योग्य भूमि उपलब्ध कराने के लिए इस जंगल को काटा काटा जा चुका है। इस क्षेत्र के दुधवा राष्ट्रीय पार्क की स्थिति ज्ञात कीजिए। यह लखीमपुर में स्थित है, लखीमपुर खीरी।
उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग पुराने जलोढ़ का बना है। वे नदियाँ वे नदियों के बाढ़ बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित है तथा वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करते हैं। इस भाग को भांगर भांगर के नाम से जाना जाता है। इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं, जिसे स्थानीय भाषा में कंकड़ कहा जाता है। बाढ़ वाले मैदानों के नए तथा युवा निक्षेपों को खादर कहा जाता है। इसका लगभग प्रत्येक वर्ष पुनर्निर्माण होता है, इसलिए ये उपजाऊ होने के उपजाऊ होते हैं तथा गहन कृषि के लिए आदर्श होते हैं। अब देखते हैं प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति वाला स्थल है जो जो पुराने क्रिस्टली आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से बना है। यानी क्वेश्चन अगर पूछा गया कि जो प्रायद्वीपीय पठार है इस प्रकार की शैलों से बना गया है होता, तो इसमें पुराने क्रिस्टली आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से बना है। यह गोंडवाना भूमि के टूटने एवं अफवाह के कारण बना है। यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग का एक हिस्सा है। इस पठारी भाग में चौड़ी तथा छिछली घाटियां एवं गोलाकार पहाड़ियां हैं। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, मध्य उच्च तथा दक्कन का पठार। नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों में फैला है, उसे मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। विंध्य श्रृंखला दक्षिण में सतपुड़ा श्रृंखला तथा उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी है। पश्चिम में यह धीरे धीरे राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल से मिल जाती है। इस क्षेत्र में बहने वाली नदियां चंबल, सिंध, बेतवा तथा केन दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं। वे इस प्रकार के क्षेत्र क्षेत्र के ढाल को दर्शाती हैं। मध्य उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी लेकिन पूर्व में संकीर्ण है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड तथा बघेलखंड के नाम से जाना जाता है। इसके और पूर्व के विस्तार को दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर पठार दर्शाता है। दक्षिण का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है जो नर्मदा घाटी के दक्षिण में स्थित है। उत्तर में इसके चौड़े आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखलाएं हैं, जबकि महादेव, कैमूर की पहाड़ी तथा मैकाल श्रृंखला इसके पूर्वी विस्तार है। भारत के भौतिक मानचित्र पर इन पहाड़ियों एवं श्रृंखलाओं की स्थिति को ज्ञात करें। अभी देखते हैं मैप हम। दक्षिण का पठार पश्चिम में ऊंचा एवं पूर्व की ओर कम ढाल वाला है। कम ढाल वाला है। इस पठार का इस पठार का एक भाग उत्तर पूर्व में भी देखा जाता है, जिसे स्थानीय रूप से मेघालय कार्बी एंगलोंग का पठार कहते हैं। पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। यह एक भ्रंश के द्वारा छोटा नागपुर पठार से अलग हो गया है। पश्चिम से पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं गारो, खासी, जयंतियां हैं। दक्षिण के पठार के पूर्वी एवं पश्चिमी सिरे पर क्रमशः पूर्वी एवं पश्चिमी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समानांतर स्थित है।
वे सतत तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। भारत के भौतिक मानचित्र में थाल घाट, बोर घाट, पाल घाट की स्थिति ज्ञात करें। ये सभी जो पश्चिमी घाट में स्थित हैं, ये सब दर्रे। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊँचे। पूर्वी घाट के 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई 900 से 1600 मीटर है। पूर्वी घाट का विस्तार महानदी से दक्षिण में नीलगिरी तक तथा पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है, ये नियमित ये अनियमित है एवं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों को इनको काट दिया है। पश्चिमी घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। यह वर्षा के यह वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा के टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। पश्चिमी घाट को विभिन्न स्थानीय नामों से भी जाना जाता है। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर क्रमशः बढ़ती जाती है। इस भाग के शिखर ऊँचे हैं, जैसे अनाईमुडी दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर तथा डोडा बेट्टा। ये सभी पश्चिमी घाट की चोटियाँ हैं, शिखर हैं, सॉरी, 2633 मीटर। पूर्वी घाट का सबसे ऊँचा शिखर महेंद्रगिरी है। ये पूर्वी घाट का सबसे ऊँचा शिखर जो है महेंद्रगिरी है, 1500 मीटर। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में सेवरा जावेडी की पहाड़ियाँ पहाड़ियाँ स्थित है। उडमंगलम जिसे ऊटी के नाम से जाना जाता है, कोडाईकनाल जैसे प्रसिद्ध पहाड़ी नगरों की स्थिति मानचित्र में ज्ञात कीजिए, एटलस में देखिए। प्रायद्वीपीय पठार की एक विशेषता यहाँ पाई जाने वाली काली मृदा है, जिसे दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है, यानी दक्कन ट्रैप के नाम से काली मृदा को जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई, इसलिए इसके शैल आग्नेय है। वास्तव में इन शैलों का शैलों का समय के साथ अपरदन हुआ है, जिससे काली मृदा का निर्माण हुआ है। अरावली की पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम एवं उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित है स्थित है। ये बहुत अधिक अपरदित एवं खंडित पहाड़ियाँ हैं। ये गुजरात से लेकर दिल्ली तथा दक्षिण पश्चिम एवं उत्तर पूर्व दिशा में फैली हैं। देखते हैं भारतीय मरुस्थल। भारतीय मरुस्थल अरावली पहाड़ी के पश्चिम किनारे पर थार का मरुस्थल स्थित है। यह बालू के टिब्बों से ढका है एवं तरंगित मैदान है। इस क्षेत्र में प्रगति वर्ष 150 मिलीमीटर से कम वर्षा होती है। इस शुष्क जलवायु वाले क्षेत्र में वनस्पति बहुत कम है। वर्षा ऋतु में कुछ ही सरिताएँ दिखती हैं और इसके बाद बालू में ही विलीन हो जाती हैं। पर्याप्त जल नहीं मिलने से वे समुद्र तक नहीं पहुँच पाती हैं। केवल लूनी ही इस क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है, यानी भारतीय मरुस्थल की सबसे बड़ी नदी लूनी नदी है। बरखान अर्धचंद्राकार बालू का टीला का विस्तार बहुत अधिक क्षेत्र पर होता है, लेकिन लंबवत टीले पर भारत पाकिस्तान सीमा के समीप प्रमुखता से पाए जाते हैं। यदि आप जैसलमेर जाएँ तो बरखान के समूह देख सकते हैं, यानी जैसलमेर अगर आप जाते हैं घूमने तो वहाँ पे आप बरखान के समूह को देख सकते हैं। अब आगे हम देखते हैं तटीय मैदान।
तटीय मैदान प्रायद्वीपीय पठार के प्रायद्वीपीय पठार के किनारों संकीर्ण तटीय पट्टियों का विस्तार है। यह पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत है। पश्चिमी तट, पश्चिमी घाट तथा अरब सागर के बीच स्थित एक संकीर्ण मैदान है। इस मैदान के बीच, इस मैदान के तीन भाग हैं। तट के उत्तरी भाग को कोंकण, मुंबई तथा गोवा, मध्य भाग को कंकड़, कन्नड़ कन्नड़ मैदान एवं दक्षिण भाग को मालाबार तट कहा जाता है। बंगाल की खाड़ी के साथ बंगाल की खाड़ी के साथ विस्तृत मैदान चौड़ा एवं समतल है। उत्तरी भाग में इसे उत्तरी सरकार कहा जाता है, जबकि दक्षिणी भाग में इसे कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। यह सब अभी हम मैप में देखेंगे। बड़ी नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी इस तट के विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं। चिल्का झील पूर्वी तट पर स्थित एक महत्वपूर्ण भूलक्षण है। केरल के मालाबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप की स्थिति को ज्ञात कीजिए। द्वीपों द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है। इनको लका द्वीप, मिनिकाय तथा एमिन द्वीप के नाम से जाना जाता है। 1973 में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। यह 32 वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला है। कवरत्ती द्वीप लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप तथा जंतु के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। पिटली द्वीप जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है, वहाँ एक पक्षी अभ्यारण्य है। अब बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ़ फैले द्वीपों की श्रृंखला की ओर ध्यान दीजिए। ये सब मैप में देखना है। ये अंडमान निकोबार द्वीप है। यह द्वीप समूह आकार में बड़े संख्या में है। बड़े संख्या में बहुल तथा बिखरे हुए हैं। यह द्वीप समूह मुख्यतः दो भागों में इन इन द्वीप समूहों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, उत्तर में अंडमान तथा दक्षिण में निकोबार। यह माना जाता है कि यह द्वीप समूह निमज्जित पर्वत श्रेणियों के शिखर तथा द्वीप समूह देश की सुरक्षा सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन द्वीप समूहों में पाए जाने वाले पादप तथा जंतुओं में अधिक विविधता है। ये द्वीप विषुवत वृत्त के समीप स्थित है एवं यहाँ की जलवायु विषुवतीय है तथा घने जंगलों से आच्छादित है। क्या आप जानते हैं भारत एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर स्थित है, यानी बैरन द्वीप पे सक्रिय ज्वालामुखी का विस्तार है।
विभिन्न भूआकृतिक विभागों का विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग की विशेषताएँ स्पष्ट करता है, परंतु यह यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक हैं और वे देश को प्राकृतिक संसाधनों में समृद्ध बनाते हैं। उत्तरी पर्वत एवं वनों के प्रमुख स्रोत हैं। उत्तरी मैदान देश के अन्न भंडार है, इससे प्राचीन सभ्यताओं के विकास को आधार मिला। पठारी भाग खनिजों के भंडार हैं, जिस जिसने देश के औद्योगिकरण में विशेष भूमिका निभाई है।
विशेष भूमिका निभाई है। तटीय क्षेत्र मत्स्यन एवं पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए उपयुक्त स्थान है।
उपयुक्त स्थान है। इस प्रकार देश की विविध भौतिक आकृतियाँ भविष्य में विकास की अनेक संभावनाएँ प्रदान करती हैं।
फ्रेंड्स, अब आगे देखते हैं कि जितने टॉपिक कवर किया हम लोगों ने, अब उसको मैप के माध्यम से देख लेते हैं एक बार, तो चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हिंदू कुश है और यहाँ पे कुनलुन सेड कुनलुन श्रेणी और ये पामीर की ग्रंथि है। यहाँ पे हो गया आपका काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, शिवालिक श्रेणी। यहाँ पे आपका के टू है। उसके बाद इधर आते हैं तो कैलाश श्रेणी। उसके बाद अब देखते हैं कि ये इतना पोर्शन हिमालय का है, जो अभी हमने देखा इतना पोर्शन हिमालय पर्वत श्रेणी का है। अब देखते हैं कि भारतीय मरुस्थल, सॉरी दूसरा देखते हैं उत्तरी मैदान। उत्तरी मैदान, ये आपका उत्तरी मैदान हो गया। उत्तरी मैदान में जैसे इसमें नदियां विस्तारित हैं, तो यहाँ पे हो गई सोन नदी, गंडक नदी, घाघरा नदी, गंगा नदी, यमुना नदी, चंबल नदी। तो उत्तरी मैदान में नदियों का विस्तार है और यहीं से जलोढ़ जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है, इसलिए यहाँ की मिट्टी उपजाऊ होती है। अब तीसरा देखते हैं दक्कन का पठार यानी प्रायद्वीपीय पठार। यहाँ पे हो गया दक्कन का पठार यानी प्रायद्वीपीय पठार। आप यहाँ पे देखेंगे कि जैसे यहाँ पे महादेव पहाड़ियाँ, सतपुड़ा की श्रेणी, विंध्यन श्रेणी, मालवा का पठार, मालवा का पठार और जो विंध्यन श्रेणी है फ्रेंड्स, ये विंध्यन श्रेणी जो है ये मालवा के पठार और सतपुड़ा पठार के बीच में यानी मध्य में स्थित है। और वहीं जो सतपुड़ा श्रेणी है महादेव पहाड़ी और विंध्यन श्रेणी के मध्य में स्थित है। इधर आपका छोटा नागपुर का पठार हो गया। और यहाँ पे अब देखते हैं कि ये आपका पश्चिमी घाट, ये पूर्वी घाट, ये पूर्वी घाट, ये पश्चिमी घाट। यहाँ पे कोंकण तट, कोरोमंडल, उत्तरी सरकार, यहाँ पे जो चोटियां हैं जैसे अनाईमुडी और अना अन्नामलाई, कार्डमम की पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ, यहाँ पे कावेरी नदी, ये देखते कृष्णा कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, महानदी, मालाबार मालाबार तट, ये पश्चिमी तट का भाग है मालाबार, कोंकण, कोरोमंडल, पूर्वी घाट का। यहाँ पे देखिए अरावली पर्वत श्रेणी है, गिर श्रेणी, यहाँ पे गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियाँ हैं, ये तीनों एक सीध में है, गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियाँ।
फ्रेंड्स, अब आगे कुछ अभ्यास प्रश्न दिया गया है और निम्नलिखित विकल्पों में से सही उत्तर का चयन करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि एक स्थलीय भाग जो तीन तीन ओर से समुद्र से घिरा हो उसे क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रायद्वीप, उसे हम प्रायद्वीप कहते हैं। दूसरा है कि भारत के पूर्वी भाग में म्यांमार की सीमा का निर्धारण करने वाले पर्वतों का संयुक्त नाम है। तो यहाँ से आप सीधा पता लगा सकते हैं, जिसका हो जाएगा पूर्वांचल हिमालय। अब होगा गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिमी तटीय पट्टी, तो इसको हम कहेंगे कन्नड़, इसका सही उत्तर कन्नड़ हो जाएगा। इसका है कि पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है, इसका सही उत्तर हो जाएगा महेंद्रगिरी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। फ्रेंड्स अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको हमारा सेशन कैसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग NCERT GEOGRAPHY की बुक पढ़ रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस टाइम हम लोग class9 की NCERT GEOGRAPHY पढ़ रहे हैं। इसमें हम फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है अफवाह, यानी आज हम नदी तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अफवाह। तो पहले हम अफवाह शब्द को देखते हैं कि अफवाह शब्द क्या होता है। अफवाह शब्द एक क्षेत्र के नदी तंत्र की व्याख्या करता है। भारत के भौतिक मानचित्र को देखिए, आप पाएंगे कि विभिन्न दिशाओं दिशाओं से छोटी-छोटी नदियां आकर एक साथ मिल जाती हैं तथा एक मुख्य नदी का निर्माण करती हैं। यानी छोटी-छोटी नदियां आकर मिल जाती हैं और एक मुख्य नदी यानी बड़ी नदी का निर्माण करती हैं। अतः इसका निकास किसी बड़े जलाशय, झील अथवा समुद्र या महासागर में होता है, जिनका निकास झील में भी हो सकता है, समुद्र में भी हो सकता है और महासागर में भी हो सकता है।
एक नदी तंत्र द्वारा एक नदी तंत्र द्वारा जिस क्षेत्र का जिस क्षेत्र का जल प्रवाहित होता है उसे एक अपवाह द्रोणी कहते हैं। यानी मान लीजिए अगर कोई नदी तंत्र है, उस जल का जो उस क्षेत्र का जो जल जहाँ प्रवाहित होता है जिस दिशा में, उसे हम अपवाह द्रोणी कहते हैं। मानचित्र का अवलोकन कर करने पर यह पता चलता है कि कोई भी कोई भी ऊँचा क्षेत्र जैसे पर्वत या उच्च भूमि को दो पड़ोसी अपवाह द्रोणियों को एक दूसरे से अलग करती है। इस प्रकार की उच्च भूमि को जल विभाजक कहते हैं। यानी जब दो पड़ोसी अपवाह द्रोणियाँ एक दूसरे को अलग करती हैं उसे हम जल विभाजक कहते हैं। विश्व की सबसे बड़ी अपवाह द्रोणी अमेजन नदी की है, जो कि अफ्रीका में है। अमेजन नदी द्रोणी। भारत में किस नदी की अपवाह द्रोणी सबसे बड़ी है? तो आप भारत में किस नदी की अपवाह द्रोणी सबसे बड़ी है आप हमें बताएँगे कमेंट में।
फ्रेंड्स, अब हम आगे देखते हैं भारत में अपवाह तंत्र। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत की अपवाह तंत्र का नियंत्रण मुख्यतः भौगोलिक आकृतियों के द्वारा होता है। इस आधार पर भारतीय नदियों को दो मुख्य वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला हिमालय की नदियाँ, दूसरा प्रायद्वीपीय की नदियाँ। हिमालय की नदियाँ, प्रायद्वीपी प्रायद्वीपीय नदियाँ। भारत के दो मुख्य भौगोलिक भौगोलिक क्षेत्रों से उत्पन्न होने के कारण हिमालय तथा प्रायद्वीपीय नदियाँ एक दूसरे से भिन्न है। एक दूसरे से भिन्न है। हिमालय की अधिकतर नदियाँ बारहमासी नदियाँ होती हैं, यानी जो हिमालय की नदियाँ होती हैं बारहमासी होती हैं, यानी उनमें बारह महीनों लगातार जल भरा रहता है। इनमें वर्ष भर पानी भरा रहता है, क्योंकि इन्हें वर्षा के अतिरिक्त ऊँचे पर्वतों से पिघलने वाले हिम द्वारा भी जल प्राप्त होता है। यानी जो हिमालयी नदियाँ होती हैं उनमें वर्ष भर हमेशा जल भरा रहता है और यह जल जो है कि सिर्फ वर्षा पर निर्भर नहीं करता है, बल्कि जो हिम पिघलते हैं उनका भी जल इन्हें प्राप्त होता है। इसकी वजह से ये वर्ष मतलब साल भर यानी वर्ष भर जल से भरी रहती है। हिमालय की दो मुख्य नदियाँ सिंधु तथा ब्रह्मपुत्र इस इस पर्वतीय श्रृंखला के उत्तरी भाग से निकलती हैं। इन नदियों ने पर्वतों को काट कर गार्जों का निर्माण किया है, यानी हिमालय हिमालयी नदियाँ जो होती हैं वह गार्जों का निर्माण करती हैं। हिमालय की नदियाँ अपने उत्पत्ति उत्पत्ति के स्थान से लेकर समुद्र तक लंबे रास्ते को तय करती हैं। ये अपने मार्ग को ऊपरी भागों में तीव्र तीव्र अपरदन क्रिया तीव्र अपरदन क्रिया करती हैं, अपने साथ भारी मात्रा में सिल्ट एवं बालू का संवहन करती हैं। मध्य एवं निचले भागों में ये नदियाँ विसर्प, गोखुर झील तथा अपने बाढ़ वाले मैदानों में बहुत सी अन्य निक्षेपण आकृतियों का निर्माण करती हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, करती हैं। ये पूर्ण विकसित डेल्टाओं का भी निर्माण करती हैं। चित्र संख्या 3.3 में दिया गया है। प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी प्राय अधिकतर प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी होती हैं क्योंकि इनका प्रवाह वर्ष भर निर्भर करता है, वर्षा पर निर्भर करता है। प्रायद्वीपीय नदियों में वर्षा वर्ष भर जल नहीं रहता है, यानी ये जो मौसमी वर्षा होती है इन पर निर्भर करती है। शुष्क मौसम में बड़ी नदियों का जल भी घटकर छोटी छोटी धाराओं में बहने लगता है। हिमालय की नदियों की तुलना में प्रायद्वीपीय नदियों की लंबाई कम और छिछली है, यानी जो हिमालय की नदियाँ होती हैं वह बहुत बड़ी नदियाँ होती हैं, काफ़ी लंबी दूरी तय करती हैं। वहीं जो प्रायद्वीपीय नदियाँ होती हैं इनकी लंबाई कम होती है और ये छिछली होती हैं। फिर भी इनमें कुछ केंद्रीय उच्च भूमि से निकलती हैं तथा पश्चिम पश्चिम की तरफ बहती हैं। क्या आप इस प्रकार की दो न, बड़ी नदियों को पहचान सकते हैं? इसको आप हमें जरूर बताइएगा। प्रायद्वीपीय भारत की अधिकतर नदियाँ पश्चिमी घाट से निकलती हैं तथा बंगाल की खाड़ी की तरफ बहती हैं। अब देखते हैं हिमालय की नदियाँ। हिमालय की नदियाँ सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। ये नदियाँ लंबी तथा अनेक महत्वपूर्ण एवं महत्वपूर्ण एवं बड़ी सहायक नदियाँ आकर इनमें मिलती हैं। किसी नदी तथा उनकी सहायक नदियों को नदी तंत्र कहा जाता है। सिंधु नदी तंत्र, अब बात करते हैं हम सिंधु नदी तंत्र की, इसको बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िए। सिंधु नदी तंत्र, सिंधु का उद्गम मानसनो मानसरोवर झील के निकट तिब्बत में है, यानी सिंधु नदी मानसरोवर झील तिब्बत से निकलती है। पश्चिम की ओर बहती हुई यह नदी भारत में लद्दाख से प्रवेश करती है। इस भाग में यह एक बहुत ही सुंदर दर्शनीय गार्ज का निर्माण करती है। इस क्षेत्र में बहुत सी सहायक नदियाँ जैसे जास्कर, नुब्रा, श्योक, हुंजा इस नदी में आकर मिलती हैं। यानी पूछा जाए कि सिंधु नदी की सहायक नदियाँ तो हो गई यहाँ पे जैसे जास्कर, नुब्रा, श्योक तथा हुंजा।
सिंधु नदी बलूचिस्तान तथा गिलगित में बहते हुए अटक में पर्वतीय क्षेत्र से बाहर निकलती है। सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब तथा झेलम आपस में मिलकर पाकिस्तान में मिठानकोट के पास सिंधु नदी में मिल जाते हैं। यानी जो सतलज है, ब्यास नदी, चिनाब, झेलम, ये आपस में पाकिस्तान के मिठानकोट में सब एक ही एक ही जगह पे मिल जाती हैं। इसके बाद यह नदी दक्षिण की तरफ़ बहती है तथा अंत में कराची के पूर्व की पूर्व की ओर अरब सागर में मिल जाती है। सिंधु नदी के मैदान का ढाल बहुत धीमा है। सिंधु द्रोणी एक तिहाई से कुछ अधिक भाग भारत के जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल तथा पंजाब में तथा शेष भाग पाकिस्तान में स्थित है। उनतीस सौ किलोमीटर लंबी सिंधु नदी विश्व की लंबी नदियों में से एक है, यानी सिंधु नदी की लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। क्या आप जानते हैं सिंधु जल समझौता संधि के अनुच्छेदों यानी 1960 के अनुसार भारत इस नदी प्रक्रम के संपूर्ण जल का केवल 20 प्रतिशत जल उपयोग कर सकता है, यानी भारत सिंधु नदी का 20 परसेंट जल जल उपयोग कर सकता है। इस जल का उपयोग हम पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के दक्षिण पश्चिम भागों में सिंचाई के लिए करते हैं। यहाँ पे एक चित्र दिया गया है। ये देखिए नदी की विभिन्न अवस्थाएँ विभिन्न अवस्थाएँ, नदी का स्रोत मान लीजिए यहाँ से चली, फिर ऊपरी भाग, फिर मध्य भाग, फिर यहाँ निचला भाग, इसके बाद क्या है गोखुर झील का निर्माण, यानी यहाँ नदी गोखुर झील का निर्माण करती है, यहाँ पे दिखाया गया विसर्प का निर्माण। फिर यहाँ जब अब आगे बात करते हैं गंगा नदी तंत्र की। गंगा नदी तंत्र, गंगा गंगा की मुख्य धारा भागीरथी गंगोत्री हिमानी से निकलती है तथा अलकनंदा उत्तराखंड के देवप्रयाग में इससे मिलती है। हरिद्वार के पास गंगा पर्वतीय भाग को छोड़कर मैदानी भाग में प्रवेश करती है, यानी हरिद्वार के पास जो गंगा है वह पर्वतीय भाग को छोड़कर मैदानी भाग में प्रवेश कर जाती है। हिमालय से निकलने वाली बहुत सी नदियाँ आकर गंगा में मिलती हैं। इनमें से कुछ प्रमुख सहायक हैं यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी, यानी ये गंगा की सहायक नदियाँ हैं। यमुना नदी हिमालय के यमुनोत्री हिमालय से निकलती है, यानी यमुना नदी हिमालय के यमुनोत्री हिमालय से निकलती है। यह गंगा के दाहिने किनारे के समानांतर बहती है। इलाहाबाद में गंगा में मिल जाती है। घाघरा, गंडक तथा कोसी नेपाल हिमालय
गंडक कोसी नेपाल हिमालय से निकलती हैं। इनके कारण प्रत्येक वर्ष प्रत्येक वर्ष उत्तरी मैदान के कुछ हिस्से में बाढ़ बाढ़ आती है, जिससे बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान होता है। लेकिन ये वे नदियाँ हैं जो मिट्टी को उपजाऊपन प्रदान कर कृषि योग्य भूमि बना देती हैं बना देती हैं। प्रायद्वीपीय उच्च भूमि प्रायद्वीपीय उच्च भूमि से आने वाली मुख्य सहायक नदियाँ चंबल, बेतवा, सोन है। ये अर्धशुष्क क्षेत्रों से निकलती हैं। इनकी लंबाई कम तथा इनमें पानी की मात्रा भी कम होती है। ये नदियाँ कैसे और कहाँ से कहाँ गंगा में मिलती हैं, तो इसको आप हमें बताइएगा। बाएँ तथा दाहिने किनारे की सहायक नदियों के जल से परिपूर्ण होकर गंगा पूर्व दिशा में पश्चिम बंगाल के फरक्का तक बहती है। यह गंगा डेल्टा का सबसे उत्तरी बिंदु है। यहाँ नदी दो भागों में बढ़ जाती है। भागीरथी हुगली जो इसकी एक वितरिका है, दक्षिण की तरफ़ बहती है तथा डेल्टा के मैदान से होते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल मिल जाती है। बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। मुख्य धारा दक्षिण की ओर बहती हुई बांग्लादेश में प्रवेश करती है एवं ब्रह्मपुत्र नदी इससे आकर मिल जाती है। अंतिम चरण में गंगा और ब्रह्मपुत्र समुद्र में विलीन होने होने से पहले मेघना के नाम से जानी जाती हैं। यानी जब दोनों मिलती हैं तो मेघना के नाम से जानी जाती है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र के जल वाली एक बृहद नदी बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इन नदियों के द्वारा बनाए गए डेल्टा को सुंदरबन डेल्टा डेल्टा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी दिया गया, इसको पढ़ लेते हैं। क्या आप जानते हैं नमानी, नमामि गंगे गंगे एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। इसमें राष्ट्रीय नदी गंगा से संबंधित दो उद्देश्यों, प्रदूषण के प्रभाव को कम करना तथा इसके संरक्षण और कायाकल्प को पूरा किया जा सके। अगर आपको अधिक जानकारी प्राप्त करनी है तो आप इस वेबसाइट से जाकर पढ़ सकते हैं। क्या आप जानते हैं सुंदरवन डेल्टा का नाम वहाँ पाए जाने वाले सुंदरी पादप से किया गया है? यानी सुंदरबन डेल्टा का जो नाम रखा गया, सुंदरी जो सुंदरी वहाँ के पुष्प हैं, उनके नाम पर रखा गया है। सुंदरवन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा एवं तेज़ी से वृद्धि करने वाला डेल्टा है। यहाँ रॉयल बंगाल टाइगर भी पाए जाते हैं सुंदरवन डेल्टा में। गंगा की लंबाई 2500 किलोमीटर से अधिक है। चित्र संख्या 3.4 में देखें। यहाँ पे पहले हम मैप देख लेते हैं।
पहले हमने पढ़ा है सिंधु नदी तंत्र, तो सिंधु नदी तंत्र यहाँ से निकल रही है, यहाँ से। इसके बाद सिंधु नदी तंत्र की सहायक नदियां झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ये तीनों पाकिस्तान के मिठानकोट में मिल जाती हैं। ये बात हुई सिंधु नदी तंत्र की। अब हम बात करते हैं गंगा नदी तंत्र की। तो गंगा नदी तंत्र इधर से निकलती है, इसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए उसके बाद इलाहाबाद में यमुना नदी, यमुना नदी गंगा नदी से मिल जाती है। इसके बाद यहाँ से कुछ नदियाँ निकलती हैं, जैसे चंबल नदी, बेतवा नदी, सोन नदी, ये सब जाके गंगा नदी में मिल जाती हैं। गंडक नदी, कोशी नदी। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ से होते हुए फिर बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं और यहाँ पे सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करती हैं। यहाँ देखिए कि यहाँ मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है, जिसको हम तिब्बत में सांगपो नदी के नाम से जाने जाते हैं। जैसे यह है यहाँ पे आंध्र प्रदेश असम में पहुँचती है, सॉरी अरुणाचल प्रदेश असम में पहुँचती है। इसके बाद यहाँ इसका नाम, इसको दिहांग, दिबांग लोहित के नाम से जाना जाता है। इसके बाद यहाँ पे आते हुए इसको फिर मेघना नदी के नाम से, जब गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलती हैं तो मेघना नदी के नाम से जानी जाती हैं बांग्लादेश में। फिर इसके बाद बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं। अब आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये सांभर झील है। उसके बाद यहाँ महाराणा प्रताप सागर बांध बनाया गया है, गांधी सागर बांध बनाया गया है। उसके बाद ये आपकी हो गई नर्मदा नदी, तापी नदी, पेनगंगा नदी, गोदावरी नदी, महानदी, गोविंद बल्लभ पंत सागर। आप ये जितने यहाँ पे बांध और सागर हैं, आप इसको बताइएगा कि कौन सा बांध है, कौन सा जो आ, मतलब कौन सा बांध है किस नदी पर बनाया गया है। यहाँ पे देखिए चिल्का झील, ये महानदी, कोलेरू झील, पुलिकट झील, यहाँ पे हो गई कृष्णा नदी, निजाम सागर, नागार्जुन सागर, तुंगभद्रा नदी, लिंगामक्की झील, कृष्णराज सागर झील, ये सब साउथ में पाई जाती हैं, ये याद रहे हमेशा।
यहाँ पे बेम्बनाद झील। देखें, अब आगे देखते हैं, क्या आप गंगा नदी के अपवाह तंत्र को पहचान सकते हैं? अंबाला नगर सिंधु तथा गंगा नदी तंत्रों के बीच जल विभाजक पर स्थित है। अंबाला से सुंदरवन तक तक मैदान की लंबाई लगभग 1800 किलोमीटर है, परंतु इसके ढाल में गिरावट मुश्किल से 300 मीटर है। दूसरे शब्दों में प्रति छह सौ छह किलोमीटर की दूरी पर ढाल में गिरावट केवल एक मीटर है, इसलिए इन नदियों में अनेक बड़े बड़े विसर्प बन जाते हैं। अब बात करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की। ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत की मानसरोवर झील के पूर्व तथा सिंधु एवं सतलज के स्रोतों से काफी नजदीक से निकलती है। इसकी लंबाई सिंधु से कुछ अधिक है, परंतु इसका अधिकतर मार्ग भारत से बाहर स्थित है। यह हिमालय के समानांतर पूर्व की ओर बहती है। नामचा बरवा शिखर सात हजार सात सौ सत्तावन मीटर के पास पहुंचकर यह अंग्रेजी के यू अक्षर जैसा मोड़ बनाकर भारत के अरुणाचल प्रदेश में गार्ज के माध्यम से प्रवेश करती है। यहाँ इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। यानी जब ब्रह्मपुत्र नदी यू आकार का मोड़ बनाकर जैसे भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश में, तो उसको हम यहाँ दिहांग नाम से जानते हैं। तथा दिबांग, लोहित, केनुला एवं दूसरी सहायक नदियां इससे असम में ब्रह्मपुत्र का निर्माण करती हैं। असम में केनुला और उसकी जैसे दूसरी सहायक नदियां असम में ब्रह्मपुत्र का निर्माण करती हैं। क्या आप जानते हैं ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो एवं बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है? यानी ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, ये आप याद रखेंगे। आगे देखते हैं, तिब्बत एक शीत एवं शुष्क क्षेत्र है, अतः यहाँ नदी में जल एवं सिल्ट की मात्रा बहुत कम होती है। भारत में यह उच्च वर्षा वाले क्षेत्र से होकर गुजरती है। यहाँ नदी में जल एवं सिल्ट की मात्रा बढ़ जाती है। असम में ब्रह्मपुत्र अनेक धाराओं में बहकर एक गुम्फित नदी के रूप में बहती है तथा बहुत से नदी द्वीपों का निर्माण करती है। क्या आपको ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाए गए विश्व के सबसे बड़े नदी द्वीप का नाम याद है? इसको आप बताइएगा हमें।
प्रत्येक प्रत्येक वर्ष वर्षा ऋतु में यह नदी अपने किनारे से ऊपर बहने लगती है एवं बाढ़ के द्वारा असम तथा बांग्लादेश में बहुत अधिक क्षति पहुंचाती है। उत्तर भारत की अन्य नदियों के विपरीत ब्रह्मपुत्र नदी में सिल्ट एवं निक्षेपण की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसके कारण नदी की सतह बढ़ जाती है और यह बार बार अपनी धारा के मार्ग में परिवर्तन लाती है। अब हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय नदियाँ। अभी तक हमने जितना पढ़ा वह हिमालय की नदियाँ थी। प्रायद्वीपीय नदियाँ। प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय भारत में मुख्य जल विभाजक का निर्माण पश्चिमी घाट द्वारा होता है, जो पश्चिमी तट के निकट उत्तर से दक्षिण की ओर स्थित है। प्रायद्वीपीय भाग भाग की अधिकतर मुख्य नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी पूर्व की ओर बहती हैं तथा बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट से पश्चिम पश्चिम में बहने वाली अनेक छोटी नदियाँ जैसे नर्मदा एवं तापी दो दो ही बड़ी नदियाँ हैं जो कि पश्चिम से, जो कि पश्चिम की तरफ़ बहती हैं और ज्वारनद मुख का निर्माण करती हैं। प्रायद्वीपीय नदियों की अपवाह द्रोणियाँ आकार में अपेक्षाकृत छोटी होती हैं। अब आप दे, हम देखते हैं अब नर्मदा द्रोणी। नर्मदा द्रोणी नर्मदा का उद्गम मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ी के निकट है, यानी नर्मदा नदी है जो मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है। यह पश्चिम की ओर एक भ्रंश घाटी में बहती है, यानी नर्मदा नदी भ्रंश घाटी में बहती है, ये इंपॉर्टेंट है। समुद्र तक पहुँचने के क्रम में यह नदी बहुत से दर्शनीय स्थलों का निर्माण करती है। जबलपुर के निकट निकट संग, संगमरमर के शैलों से यह नदी गहरे गार्ज से बहती है तथा जहाँ यह नदी तीव्र ढाल से गिरती है वहाँ धुआंधार जल जलप्रपात का निर्माण करती है, यानी धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी घाटी पर बनाया गया है। अब नर्मदा की सभी सहायक नदियाँ बहुत छोटी हैं, इनमें से अधिकतर समकोण पर मुख्य धारा में मिलती हैं। नर्मदा द्रोणी मध्य प्रदेश तथा गुजरात के कुछ भागों में विस्तृत है। यहाँ पे देखते हैं, क्या आप जानते हैं नर्मदा के संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नमानी नमा नमामि देवी नर्मदे नाम की एक योजना प्रारंभ की गई है। इसके बारे में अधिक जानकारी इस वेबसाइट से देख सकते हैं। अब बात करते हैं तापी नदी द्रोणी की। तापी द्रोणी, तापी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से सतपुड़ा की श्रृंखलाओं में है। यह भी नर्मदा के समानांतर एक भ्रंश घाटी में बहती है, यानी तापी और नर्मदा दोनों भ्रंश घाटी में बहती हैं, लेकिन इसकी लंबाई बहुत कम है। इसकी द्रोणी मध्य प्रदेश, गुजरात तथा महाराष्ट्र राज्य में है, यानी तापी नदी मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में बहती है। अरब सागर तथा पश्चिमी घाट के बीच का तटीय मैदान बहुत अधिक संकीर्ण है, इसलिए तटीय मैदानों की लंबाई बहुत कम है। पश्चिम की ओर बहने वाली मुख्य नदियाँ साबरमती, माही, भारतपुंजा तथा पेरियार है। पश्चिम की ओर बहने वाली मुख्य नदियाँ हैं जैसे साबरमती, माही, भारतपुंजा तथा पेरियार है।
आप हमें इन नदियाँ, इन नदियों का नाम बताइए जिन राज्यों में यह नदियाँ बहती हैं, ये चारों नदियाँ। कमेंट कमेंट बॉक्स में। चलिए अब अब देखते हैं गोदावरी नदी द्रोणी। गोदावरी द्रोणी। गोदा गोदावरी सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है। यह महाराष्ट्र के नासिक जिले से पश्चिम घाट की ढालों से निकलती है। इसकी लंबाई लगभग 1500 किलोमीटर है। यह बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। प्रायद्वीपीय नदियों में इसका अपवाह तंत्र सबसे बड़ा है। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र नदी द्रोणी का 50 प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश, ओडिशा, आंध्र प्रदेश में स्थित है। गोदावरी में अनेक सहायक नदियाँ मिलती हैं, जैसे पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेनगंगा, पेनगंगा। इनमें से अंतिम अंतिम तीनों सहायक अंतिम तीनों सहायक नदियाँ बहुत बड़ी हैं। बड़े आकार और विस्तार के कारण इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं महानदी। महानदी द्रोणी। महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ की उच्च भूमि से है तथा यह उड़ीसा से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई छह सौ आठ सौ सॉरी इस नदी की लंबाई 860 किलोमीटर है। इसकी अपवाह द्रोणी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा में है। यानी महानदी की जो महा यानी महानदी का संबंध किन राज्यों से है? तो यहाँ पे महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा से है, चार राज्यों से। ये याद रखिएगा। अब बात करते हैं कृष्णा द्रोणी द्रोणी कृष्णा द्रोणी। महाराष्ट्र के पश्चिम घाट में महाबलेश्वर के निकट एक स्रोत से निकलकर कृष्णा लगभग 1400 किलोमीटर बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तुंगभद्रा, कोयना, घाट प्रभा, मूसी, भीमा इसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं। यानी तुंगभद्रा, कोयना, घाट प्रभा, मूसी, भीमा इसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश में फैली है। यानी कृष्णा नदी का संबंध महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से है। अब बात करते हैं कावेरी द्रोणी की। कावेरी द्रोणी। कावेरी पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रृंखला से निकलती है तथा तमिलनाडु में कुडलुरु के दक्षिण में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। यानी ब्रह्मगिरी श्रृंखला से निकलती है कावेरी नदी। इसकी लंबाई 660 किलोमीटर है तथा इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ अमरावती, भवानी, हेमावती, काबिनी। इसकी द्रोणी तमिलनाडु, केरल तथा कर्नाटक में विस्तृत है। यानी सबसे ज़्यादा जो कावेरी नदी है कर्नाटक में विस्तृत है। क्या आप जानते हैं भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी बनाती है? इसे शिव समुद्रम के नाम से जाना जाता है। प्रपात द्वारा उत्पादित विद्युत मैसूर, बेंगलोर तथा कोलार स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान किया जाता है। जो शिव समुद्रम बाँध है, यह कावेरी नदी पर बनाया गया है।
ये भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है, आप बताइएगा। आपसे इसलिए क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि आप इसका उत्तर देंगे तो थोड़ा खोजेंगे, पढ़ेंगे, उसके बारे में जानेंगे, इसके बाद बताएँगे तो आपको याद हो जाएगा। ऐसा नहीं कि मुझे आ नहीं रहा है, मैं बता नहीं रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। आप खुद से आंसर दीजिए इसका। इन बड़ी नदियों के अतिरिक्त कुछ छोटी नदियाँ हैं जो पूर्व की तरफ बहती हैं। दामोदर, ब्राह्मणी, बैतरणी तथा सुवर्णरेखा कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। अपने एटलस में इनकी स्थिति ज्ञात कीजिए, नदियों की स्थिति ज्ञात कीजिए जो यहाँ पे दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं पृथ्वी के धरातल का लगभग इकहत्तर परसेंट भाग जल से ढका है, लेकिन 97% जल लवणीय है। केवल तीन प्रतिशत ही स्वच्छ जल के रूप में उपलब्ध है, जिस, जिसका तीन चौथाई भाग हिमानी के रूप में है। अब बात करते हैं झीलें। झीलें क्या होती हैं? झीलें कश्मीर घाटी तथा प्रसिद्ध कश्मीर घाटी तथा प्रसिद्ध डल झील नौ नौ वाले घरों तथा शिकारा से तो आप परिचित ही होंगे, जो प्रत्येक वर्ष हजारों पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। इसी प्रकार आप अन्य झील वाले स्थानों पर भी गए होंगे, जहां वहां नौका नौकायन, तैराकी एवं अन्य जलीय खेलों का आनंद आनंद भी लिया होगा। कल्पना कीजिए अगर आप कश्मीर, नैनीताल एवं दूसरे पर्यटन स्थलों पर झीलें नहीं होती तब आप क्या क्या वे नहीं होती तब क्या वे उतना ही आकर्षित करते जितना कि आज करते हैं? तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं नहीं। क्या आप यह जानने की कोशिश कोशिश की है कि इन पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए किसी स्थान पर झीलों का क्या महत्व है? पर्यटकों के आकर्षण के अतिरिक्त मानव के लिए अन्य कारणों से भी झीलों का महत्व है। पृथ्वी की सतह के गर्त वाले भागों में जहाँ जल जमा हो जाता है उसे झील कहते हैं। यानी पृथ्वी की सतह के गर्त वाले भागों में जहाँ जल जमा हो जाता है उसे ही हम झील कहते हैं। क्या आप जानते हैं बड़े आकार वाली झीलों को समुद्र कहा जाता है, जैसे कैस्पियन, मृत तथा अरल। जो कैस्पियन है विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन झील, इसको हम कैस्पियन सागर के नाम से भी जाने जाते हैं, जानते हैं। भारत में भी बहुत सी झीलें हैं, ये एक दूसरे से आकार तथा अन्य लक्षणों से भिन्न है। अधिकतर झीलें अस्थायी होती हैं तथा कुछ में केवल वर्षा ऋतु कुछ केवल वर्षा ऋतु में ही पाए सॉरी, केवल वर्षा ऋतु में ही पानी होता है, जैसे अंतर्देशीय अपवाह वाले अर्धशुष्क अर्धशुष्क स्रोतों की द्रोणी वाली झीलें। यहाँ कुछ ऐसी झीलें हैं जिनका निर्माण हिमानियों द्वारा बर्फ तथा बर्फ की चादर की क्रिया के फलस्वरूप हुआ है, जबकि कुछ अन्य झीलों का निर्माण वायु, नदियों तथा मानवीय क्रियाओं के कारण हुआ है। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों से कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है, यानी जो विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों से कटकर गोखुर झील का निर्माण करती है। स्पिट तथा बार रोधिका तटीय क्षेत्रों में लैगून का निर्माण करते हैं, जैसे चिल्का झील, पुलिकट झील तथा कोलेरू झील। अंतर्देशीय भागों अंतर्देशीय भागों वाली झीलें कभी कभी मौसमी मौसमी होती हैं। उदाहरण के लिए राजस्थान की सांबर झील, जो एक लवण झील, एक लवण जल वाली झील है। इसके जल का उपयोग नमक के निर्माण के लिए किया जाता है, जो सांबर झील है राजस्थान में। मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय के क्षेत्र में है। ये मुख्यतः हिमानी द्वारा हिमालय हिमानी द्वारा बनी है। दूसरे शब्दों में ये तब तक हिमानियों दूसरे शब्दों में ये तब बनी जब हिमानियों ने या तो कोई द्रोणी गहरी बनाई द्रोणी गहरी बनाई जो बाद में हिम पिघलने से भर गई, या किसी क्षेत्र में शिलाओं तथा मिट्टी से हिमानी मार्ग बंध गए। इसके विपरीत जम्मू तथा कश्मीर की वुलर झील भूगर्भीय क्रियाओं से बनी है। जो वुलर झील है जम्मू कश्मीर की, वह भूगर्भीय क्रियाओं से बनी है। और वुलर झील क्रियाओं से बनी यह भारत की सबसे मीठे पानी आ, मीठे पानी वाली प्राकृतिक झील है। डल झील, भीमताल, नैनीताल, लोकताक, बड़ा पानी तथा कुछ अन्य महत्वपूर्ण पानी की झीलें हैं, जैसे डल झील, भीमताल, नैनीताल, लोकताल, बड़ा पानी कुछ अन्य महत्वपूर्ण मीठे पानी की झीलें हैं। इनको आप याद रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त जल विद्युत उत्पादन के लिए नदियों पर बाँध बनाने से भी झील का निर्माण हो जाता है। यानी जल विद्युत उत्पादन करने के लिए जो नदियों पर बाँध बनाए जाते हैं उनसे भी झील का निर्माण हो जाता है, जैसे गुरु गोबिंद सागर, भाखड़ा नांगल परियोजना। परियोजना मानव परियोजना झीलें मानव के लिए अत्यधिक लाभदायी होती हैं। एक झील नदी के बहाव को सुचारू रूप सुचारू बनाने में सहायक होती है। अत्यधिक वर्षा के समय यह बाढ़ को रोकती है तथा सूखे के मौसम में यह पानी के बहाव को संतुलित करने में सहायता करती है। झीलों का प्रयोग जल विद्युत उत्पन्न करने में करने में भी किया जा सकता है। यह आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को सामान्य बनाती हैं। यानी झीलें बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए, बनाती हैं। जल जलीय परितंत्र को संतुलित रखती हैं। झीलों की प्राकृतिक सुंदरता व पर, सुंदरता व पर्यटन को बढ़ाती हैं तथा हमें मनोरंजन प्रदान करती हैं झीलें। अब देखते हैं नदियों का अवस्था में अर्थव्यवस्था में महत्व, नदियों का अर्थव्यवस्था में क्या योगदान है, इसको देखते हैं।
संपूर्ण मानव इतिहास में नदियों का अत्यधिक महत्व रहा है। नदियों का जल मूल प्राकृतिक संसाधन है तथा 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 अनेक मानवीय क्रियाकलापों के लिए अनिवार्य है। यही कारण है कि नदियों के तट से प्राचीन काल से ही अधिवासियों को अपनी ओर आकर्षित किया है। ये गाँव अब बड़े शहरों में परिवर्तित हो चुके हैं। अपने राज्य के उन शहरों की एक सूची तैयार कीजिए जो नदी के किनारे स्थित है। तो जैसे एक सूची तैयार कीजिए जो जो नदियों के किनारे स्थित हैं। तो जैसे यहाँ पे इलाहाबाद हो गया, जौनपुर हो गया, ये सब नदियों के किनारे स्थित शहर हैं। तो इसमें आप जिस भी राज्य से हैं जहाँ पे नदियाँ बहती हैं तो उनकी सूची आप बना के देख सकते हैं। किंतु भारत जैसे देश के लिए जहाँ जहाँ की अधिकांश जनसंख्या जीविका के लिए कृषि पर निर्भर है, वहाँ सिंचाई, नौ संचालन, जल विद्युत निर्माण में नदियों का महत्व महत्व बहुत अधिक है। देखते हैं राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एनआरसीपी देश में नदी सफ़ाई कार्यक्रम का शुभारंभ शुभारंभ उन्नीस सौ पचासी में गंगा एक्शन प्लान जीएपी के साथ आरंभ हुआ था। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एनआरसीपी के तहत अन्य नदियों को जोड़ने के लिए गंगा कार्य योजना का विस्तार किया गया। नदियाँ देश में जल का प्रमुख स्रोत हैं। एनआरसीपी का उद्देश्य नदियों के जल में प्रदूषण को कम करके गुणवत्ता में सुधार करना है। हालाँकि अभी तक हो नहीं पाया कुछ भी। देखते हैं नदी प्रदूषण। नदी जल की घरेलू, औद्योगिक तथा कृषि में बढ़ती मांग के कारण इसकी गुणवत्ता गुणवत्ता प्रभावित हुई है। इसके परिणाम स्वरूप नदियों में अधिक जल की निकासी होती है तथा इनका आयतन घट जाता है। दूसरी ओर उद्योगों का प्रदूषण तथा अपरिष्कृत कचरे नदी में मिलते रहते हैं। यह केवल जल की गुणवत्ता को ही नहीं, बल्कि नदी के स्वतः स्वच्छीकरण की क्षमता को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए दिए गए समुचित जल प्रवाह में गंगा का जल लगभग 20 किलोमीटर क्षेत्र में फैले बड़े शहरों में, बड़े शहरों की गंदगी को तनु करके समाहित कर सकता है कर सकता है। लेकिन लगातार बढ़ते हुए औद्योगिकरण तथा शहरीकरण के कारण ऐसा संभव नहीं हो पाता है। अनेक नदियों में प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है। नदियों में बढ़ते प्रदूषण के कारण इनको स्वच्छ बनाने के लिए अनेक कार्यक्रम, कार्य योजनाएँ लागू की गई हैं। कार्य योजना लागू की हैं। क्या आपने कभी ऐसी कार्य योजनाओं के बारे में सुना है? नमामि गंगे। कई सारी गंगा नदी को प्रदूषित प्रदूषण से रोकने के लिए चलाया गया है मिशन। हमारा स्वास्थ्य किस प्रकार प्रभावित होता है? प्रभावित होता है बिना बिना स्वच्छ जल का मानव जीवन इस विषय पर विस्तार करें तथा अपनी कक्षा में एक वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करें, यानी बच्चों से मिलकर बात करें।
तो फ्रेंड्स, यह नदी चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर को आप जितनी बार हो सके उतनी बार पढ़िए, अपनी एक शॉर्ट नोट्स भी बनाने की कोशिश कीजिए। फ्रेंड्स, अब यहाँ कुछ अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं, इनको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है। पहला क्वेश्चन है कि वुलर झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो अभी हमने पढ़ा कि वुलर झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। दूसरा है कि नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से है? तो नर्मदा नदी का उसमें उद्गम है अमरकंटक पहाड़ी से। तीसरा है कि निम्नलिखित में से कौन सी लवणी जलवायु झील है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सांभर झील, जो कि राजस्थान में स्थित है। चौथा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है? इसका सही उत्तर हो जाएगा गोदावरी। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो अभी पढ़ा था हम लोगों ने तापी नदी। दो नदियां थी नर्मदा और तापी, जो कि यहाँ पे नर्मदा नहीं दिया गया, इसलिए तापी सही उत्तर। फ्रेंड्स, अब मिलते हैं हम अगली क्लास में। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much. Hello friends, good morning. कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT class9 geography. तो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे चौथा चैप्टर। इस चैप्टर का नाम है जलवायु। आज हम जलवायु के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें कुछ कॉन्सेप्चुअल भी है, कुछ फैक्ट भी है। तो इसको आपको एक दो बार पढ़ना पड़ेगा, छोटी-छोटी मीनिंग है तो उसके बारे में जानना पड़ेगा। और यह चैप्टर आपको ज़रूरी नहीं है कि एक ही बार में समझ में आ जाए, तो इसको आपको कई बार पढ़ना है। जय बार पढ़ेंगे, जितनी बार आप पढ़ेंगे उतना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, उतने माइंड में आपकी चीज़ें क्लियर होंगी और उस हिसाब से आप क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जलवायु, क्लाइमेट।
पिछले दो अध्यायों में आप हमारे देश की स्थलाकृतियों एवं अफवाह के बारे में पढ़ चुके हैं। जो पिछला पिछला दो चैप्टर है, उसमें हम लोग जो देश की स्थलाकृतियाँ थी तथा अफवाह तंत्र यानी नदियों के बारे में पढ़ चुके हैं। किसी देश के प्राकृतिक पर्यावरण को समझने के लिए आवश्यक तीन मूल तत्वों में से दो समझने के लिए में से दो तत्व यही है, यानी तीन तत्वों में से दो तत्व यही हैं जो कि हम पढ़ चुके हैं। इस अध्याय में आप तीसरे तत्व अर्थात हमारे देश की वायुमंडलीय अवस्था के बारे में पढ़ेंगे। हम दिसंबर में ऊनी वस्त्र क्यों पहनते हैं अथवा मई के मई का महीना गर्म एवं असुविधाजनक क्यों होता है? यह जून एवं जुलाई में वर्षा क्यों होती है? यह जून और जुलाई में वर्षा क्यों होती है? इन सभी प्रश्नों के उत्तर आप भारत की जलवायु का अध्ययन करके जान सकते हैं। यानी हमें मौसम की जानकारी, उसके बाद जो ऋतुएँ हैं उनकी जो ऋतुओं में परिवर्तन है, इसकी जानकारी हमें जलवायु के माध्यम से ही मिलेगी, इसलिए हमें जलवायु को जानना बहुत आवश्यक है। चलिए, एक विशाल क्षेत्र में लंबे अवधि यानी तीस वर्ष से अधिक में मौसम की अवस्थाओं एवं विविधताओं का कुल योग ही जलवायु है। मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है। मौसम तथा जलवायु के तत्व जैसे तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता, वर्षण एक ही होते हैं। जो वायु वायु जलवायु के तत्व हैं जैसे तापमान हो गया, वायु वायुमंडलीय दाब हो गया, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण एक ही होते हैं। आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि मौसम की अवस्था प्रायः एक दिन में कई बार बदलती है, लेकिन फिर भी कुछ सप्ताह महीना वायुमंडलीय अवस्था लगभग एक ही समान बनी रहती है। एक ही समान बनी रहती है, जैसे दिन गर्म या ठंडे, हवा हवादार या शांत, आसमान बादलों से घिरा, साफ तथा आर्द्र एवं शुष्क हो सकते। यानी यहाँ पे यह बताने की कोशिश कर रहा है कि जो मौसम होता है वो हर पल दिन में कई बार बदलता रहता है, लेकिन जलवायु जो होती है वह एक लंबी यानी दीर्घ अवधि तक चलती है, एक दीर्घ दीर्घ अवधि में उसका परिवर्तन होता है। महीनों के औसत वायुमंडलीय अवस्था के आधार पर वर्ष को ग्रीष्म या शीत वर्षा ऋतुओं में विभाजित किया गया है। विश्व के अनेक जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। क्या आप जानते हैं कि भारत की जलवायु कैसी है तथा ऐसा क्यों? इस संबंध में आप इस अध्याय में पढ़ेंगे। यानी इन सब प्रश्नों का उत्तर हमें इस अध्याय में मिल जाएगा।
यहाँ पे देखिए मौसम यानी मानसून। यहाँ पे है कि क्या आप जानते हैं मानसून शब्द की व्युत्पत्ति अरबी शब्द मौसिम से हुई, जिसका शाब्दिक अर्थ है मौसम, यानी मानसून को ही हम मौसम कहते हैं। मानसून का अर्थ मानसून का अर्थ एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतुओं के अनुसार परिवर्तन, यानी जो मानसून होता है एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में जो ऋतुओं का परिवर्तन होता है उसे ही हम मानसून कहते हैं। भारत की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। एशिया में इस प्रकार की जलवायु मुख्यतः दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व में पाई जाती है। सामान्य प्रतिरूप में लगभग एकरूपता होते हुए भी देश की जलवायु अवस्था, देश की जलवायु अवस्था में स्पष्ट प्रादेशिक विभिन्नताएँ हैं। आइए हम दो महत्वपूर्ण तत्व तापमान तथा वर्षण को लेकर देखें कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर तथा एक मौसम से दूसरे मौसम में इनमें किस प्रकार की भिन्नता है। गर्मियों में राजस्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का लगभग तापमान 50 से 50 सेल्सियस तक पहुँच जाता है, जबकि जम्मू कश्मीर के पहलगाम में तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस रहता है। सर्दी की रात में जम्मू कश्मीर में द्रास का तापमान माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, जबकि तिरुवनंतपुरम में यह 22 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। यानी अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग तापमान का होना। क्या आप जानते हैं कुछ क्षेत्रों में दिन एवं रात रात एवं दिन के तापमान में बहुत अधिक अंतर होता है। थार के मरुस्थल में दिन का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस से 50 यानी 50 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, जबकि उसी रात यह नीचे गिरकर 15 डिग्री तक पहुँच जाता है। दूसरी ओर केरल या अंडमान निकोबार में दिन तथा रात का तापमान लगभग समान ही रहता है। अब वर्षण की ओर ध्यान दें। वर्षण के रूप तथा प्रकार में नहीं बल्कि इसकी मात्रा एवं ऋतु के अनुसार वितरण में भी भिन्नता होती है। हिमालय में वर्षण अधिकतर हिम के रूप में होता है तथा देश के देश के शेष भाग में यह वर्षा के रूप में होता है। वार्षिक वर्षण में भिन्नता मेघालय के 400 सेंटीमीटर से लेकर लद्दाख एवं पश्चिमी राजस्थान में 100 सेंटीमीटर से भी कम होती है। देश के अधिकतर भागों में जून से सितंबर तक वर्षा होती है, लेकिन कुछ क्षेत्रों जैसे तमिलनाडु तट पर अधिकतम वर्षा अक्टूबर एवं नवंबर में होती है।
सामान्य रूप से तटीय क्षेत्रों के तापमान में अंतर कम होता है। देश के आंतरिक भागों में मौसमी तथा ऋतुनिष्ठ अंतर हवा में होता है, अंतर अधिक होता है। उत्तरी मैदान में वर्षा की मात्रा सामान्यतः पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। जो उत्तरी मैदान में वर्षा की मात्रा होती है पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। ये भिन्नताएँ लोगों के जीवन में विविधता लाती है, जो उनके भोजन एवं वस्त्र घरों घरों के प्रकार में दिखती है, यानी लोगों के बीच विविधता दिखाई पड़ती है इसके लिए, इसलिए। अब यहाँ पे इसका उत्तर आप हमें देंगे कि राजस्थान में घरों की दीवारें मोटी तथा छत चपटी क्यों होती हैं? तराई तथा गोवा एवं मंगलौर में ढाल वाली छतें क्यों बनाई हो जाती हैं, क्यों होती है? यानी असम में कुछ घर बाँस के खंभों पर क्यों बने होते हैं? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। जलवायु नियंत्रण। किसी भी क्षेत्र की जलवायु जलवायु को नियंत्रित करने वाले छह प्रमुख कारक हैं, यानी जलवायु को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक। अक्षांश, तुंगता, तुंगता मतलब ऊंचाई, वायुदाब, पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएँ, उच्चावच लक्षण। यानी ये छह प्रकार है जो जलवायु को नियंत्रित करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। इसके परिणाम स्वरूप तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर सामान्यतः घटता जाता है। जो तापमान होता है वो विषुवत वृत्त, ये विषुवत हो गया, ऐसे ध्रुवों की तरफ, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे तापमान जो होता है घटता जाता है, कम होता जाता है टेम्परेचर। ध्रुवों की ओर सामान्यतः घटता जाता है। जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है तो वायुमंडल की सघनता कम हो जाती है, तापमान घट जाता है। इसलिए पहाड़ियाँ गर्मी के मौसम में ठंडी होती हैं। किसी भी क्षेत्र का जलवायु दाब, सॉरी, किसी किसी भी क्षेत्र का वायु दाब एवं पवन तंत्र उस स्थान की अक्षांश ऊंचाई पर निर्भर करती है। इस प्रकार तापमान एवं वर्षा के वितरण को प्रभावित करता है। समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है। जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है प्रभाव कम होता जाता है।
प्रभाव कम होता जाता है। कम होता जाता है। लोग विषम जलवायु अवस्थाओं को महसूस करते हैं। इसे महाद्वीपीय अवस्था यानी गर्मी में बहुत सर्दी एवं सर्दी में बहुत अधिक ठंड कहते हैं। यानी गर्मी में बहुत अधिक गर्मी एवं सर्दी में बहुत अधिक ठंडा कहते हैं। महासागरीय धाराएँ समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती हैं। यानी जो महासागरीय धाराएँ होती हैं, समुद्र के तट की ओर चलने वाली जो हवाएँ होती हैं तटीय क्षेत्रों की, उसके जलवायु को भी प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए कोई भी तटीय क्षेत्र जहाँ गर्म या ठंडी जलधारें बहती हैं और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, वह तट गर्म या ठंडा हो जाएगा, यानी इसके प्रभाव में आकर। यहाँ पे है, ज्ञात कीजिए, इसे आपको बताना है। विश्व के अधिकतर मरुस्थल उपोष्ण उष्णकटि उपोष्ण कटिबंधीय भागों में स्थित महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर क्यों स्थित है, यानी इसका कारण बताना है, तो इसको आप हमें बताएँगे। अंत में किसी स्थान की जलवायु को निर्धारित करने में उच्चावच की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऊँचे पर्वत ठंडी अथवा गर्म वायु को अवरोधित करते हैं। जो ऊँचे पर्वत होते हैं ठंडी एवं गर्म वायु को अवरोधित करते हैं। यदि उनकी ऊंचाई इतनी हो कि वे वर्षा लाने वाले वायु के रास्तों को रोकने में सक्षम हो, तो ये उस क्षेत्र में वर्षा के कारण भी बन सकते हैं। पर्वतों के पवनाभिमुख ढाल अपेक्षाकृत सूखे रहते हैं। पवनाभिमुख ढाल जो होता है वह अपेक्षाकृत सूखा रहता है। अब भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले जो कारक थे, अब उनको एक तरफ से एक एक करके देखते हैं। पहले बात करते हैं अक्षांश की। कर्क एवं कर्कवृत्त देश के मध्य भाग यानी पश्चिमी में कच्छ के रण से लेकर पूर्व में मिजोरम से होकर गुजरती है। यानी जो कर्क रेखा है गुज यहाँ पे गुजरात के कच्छ के रण से लेकर जो पूर्वी भाग है मिजोरम तक गुजरती है गुजरती है। देश का लगभग आधा भाग कर्क वृत्त के दक्षिण में स्थित है, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। यानी यहाँ पे मान लीजिए है, ये कर्क है साढ़े तेईस डिग्री, तो यहाँ पे जो आधा दक्षिणी भाग है यहाँ पे ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। कर कर्क वृत्त के उत्तर में स्थित शेष भाग उपोष्णकटिबंधीय है। इसके ऊपर है वो उपोष्णकटिबंधीय है। इसलिए भारत की जलवायु में उष्णकटिबंधीय जलवायु एवं उपोष्णकटिबंधीय जलवायु दोनों प्रकार की विशेषताएँ होती हैं। यानी मान लीजिए ये है कर्क रेखा, यहाँ पे उपोष्ण कटिबंध सॉरी यहाँ पे उपोष्ण कटिबंधी, यहाँ पे उष्ण कटिबंधी, यानी इन जो भारत की स्थिति है वहाँ पे दोनों प्रकार की जलवायु पाई जाती है, उपोष्ण कटिबंधी, उष्ण कटिबंधी दोनों। बात करते हैं ऊंचाई की। भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत है, इसकी औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है। भारत का तटीय क्षेत्र भी विशाल है, जहाँ अधिकतम ऊंचाई लगभग 30 मीटर है। हिमालय मध्य एशिया से आने वाली ठंडी हवाओं को भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने से रोकता है। इन्हीं इन्हीं पर्वतों के कारण इस क्षेत्र में मध्य एशिया की तुलना में कम ठंड पड़ती है। यानी जो हिमालय पर्वत है, इस जो ये हवाओं को मध्य एशिया से आने वाली हवाओं को रोक लेता है, इसके कारण यहाँ पे मध्य एशिया से कम ठंड पड़ती है, नहीं क्योंकि हवा इधर आ नहीं पाती है। अब बात करते हैं वायुदाब एवं पवन। वायुदाब एवं पवन। भारत में जलवायु संबंधी मौसमी अवस्थाएँ निम्नलिखित वायुमंडल सॉरी वायुमंडलीय अवस्थाओं से संचालित होती हैं। वायुदाब एवं धरातली पवनें, ऊपरी वायु परिसंचरण तथा पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ये सब अवस्थाएँ होती हैं। चलिए देखते हैं। भारत उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों वाले क्षेत्र में स्थित है, यानी जो भारत है उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों वाले क्षेत्र में स्थित है। यहाँ पे जो व्यापारिक पवनें हैं वह चलती हैं। ये पवनें उत्तरी गोलार्ध के उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब पट्टियों से उत्पन्न होती हैं होती हैं। ये दक्षिण की ओर बहती है। कोरियोलिस बल के कारण दाहिनी ओर विक्षेपित होकर विषुवतीय निम्न दाब को निम्न दाब वाले क्षेत्र की ओर बढ़ती है। सामान्यतः इन पवनों इन पवनों में नमी की बहुत कम नमी बहुत कम होती है, क्योंकि ये स्थलीय भागों पर उत्पन्न होती हैं एवं बहती हैं, इसलिए इन पवनों के द्वारा वर्षा कम या नहीं होती है। इस प्रकार भारत को शुष्क क्षेत्र होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। आइए देखिए क्यों ऐसा नहीं है, यानी भारत को शुष्क क्षेत्र क्यों नहीं होना चाहिए, यानी क्यों नहीं है। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट दिया कोरियोलिस बल। कोरियोलिस बल पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियोलिस बल कहते हैं, यानी जो पृथ्वी की घूर्णन है उसके द्वारा उत्पन्न जो आभासी बल होता है उसे कोरियोलिस बल कहते हैं। इस बल के कारण पवनें उत्तरी गोलार्ध गोलार्ध में दाहिनी ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर विक्षेपित होती हैं। इसे फेरेल का नियम भी कहते हैं। यानी जब पवनें जो होती हैं उत्तरी गोला उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर विक्षेपित होती हैं, इसे हम फेरेल का नियम कहते हैं।
भारत की वायु दाब एवं पवन तंत्र अद्वितीय है। शीत ऋतु में हिमालय के उत्तर में उच्च दाब होता है एवं इस क्षेत्र की ठंडी शुष्क हवाएँ दक्षिण में निम्न दाब वाले महासागरीय क्षेत्र के ऊपर बहती हैं। ग्रीष्म ऋतु में आंतरिक एशिया एवं उत्तरी पूर्वी भारत के, उत्तरी पूर्वी भारत के ऊपर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। इसके कारण गर्मी के दिनों में वायु की दिशा पूरी तरह से परिवर्तित हो जाती है और वायु दक्षिण में स्थित हिंद महासागर के उच्च दाब वाले क्षेत्र में दक्षिण पूर्वी दिशा में बहते हुए विषुवत वृत्त को पार कर दाहिनी ओर मुड़ते हुए भारतीय उपमहाद्वीप भारतीय उपमहाद्वीप पर स्थित निम्न दाब की ओर बहने लगती है। इन्हें दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों के नाम से जाना जाता है। ये पवनें कोष्ण महासागरों के ऊपर से बहती हैं, नमी ग्रहण करती हैं तथा भारत की मुख्य भूमि पर वर्षा करती हैं। बात करते हैं ऋतुएँ। मानसूनी जलवायु की विशेषताएँ, विशेषता एक विशिष्ट मौसमी प्रतिरूप होता है। एक ऋतु से दूसरे ऋतु में मौसम की अवस्थाओं में बहुत अधिक परिवर्तन होता है। विशेषकर देश के आंतरिक भागों में ये परिवर्तन अधिक मात्रा में परिलक्षित होते हैं। तटीय क्षेत्रों के तापमान में बहुत अधिक भिन्नता नहीं होती है, यद्यपि वर्षा के वर्षा के प्रारूपों में भिन्नताएँ होती हैं। आप अपने क्षेत्र में कितने प्रकार की ऋतुओं का अनुभव करते हैं, आप बताएँ। भारत में मुख्य चार ऋतुओं की पहचान, ऋतुओं को पहचाना जा सकता है। शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, कुछ क्षेत्रीय विविधताओं के साथ मानसून के आगमन एवं वापसी का काल। बात करते हैं शीत ऋतु की। उत्तरी भारत में शीत ऋतु मध्य नवंबर से आरंभ होकर फरवरी तक रहती है। भारत के उत्तरी भाग में दिसंबर एवं जनवरी सबसे ठंडे महीने होते हैं। तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर घट, घटता जाता है। उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ने पर घटता जाता है। पूर्वी तट पर चेन्नई का औसत तापमान 24 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है, जबकि उत्तरी मैदान में 10 डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है। दिन गर्म, रातें ठंडी होती हैं। उत्तर में तुषा तुषारापात सामान्य है। हिमालय के ऊपरी ढालों पर हिमपात होता है। इस ऋतु में देश के उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती हैं। ये स्थल से समुद्र की ओर बहती हैं, इसलिए देश के अधिकतर भाग में शुष्क मौसम होता है। पवनों के कारण कुछ मात्रा में वर्षा तमिलनाडु के तट पर होती है, क्योंकि वहाँ ये पवनें समुद्र से स्थल की ओर बहती हैं। तमिलनाडु के तट पर वर्षा होती है शीत ऋतु में।
देश के उत्तरी भाग में एक कमजोर उच्च वायु दाब क्षेत्र बन जाता है, जिससे हल्की पवनें इस क्षेत्र से बाहर की ओर प्रवाहित होती है। उच्चावच से प्रभावित होकर ये पवन पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम में गंगा घाटी में बहती है। सामान्यतः इस मौसम में आसमान साफ, तापमान एवं आर्द्रता कम एवं पवनें शिथिल तथा परिवर्तित होती रहती हैं। शीत ऋतु में उत्तरी मैदान में पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम से चक्रवाती विक्षोभ का अंतर्प्रवाह विशेष लक्षण है। यह कम दाब वाली प्रणाली भूमध्य सागर एवं पश्चिमी एशिया के ऊपर उत्पन्न होती है तथा पश्चिमी पवनों के साथ भारत में प्रवेश करती है। इसके कारण शीतकाल में मैदानों में वर्षा होती है तथा पर्वतों पर हिमपात, जिसकी उस समय बहुत अधिक आवश्यकता होती है। यद्यपि शीतकाल में वर्षा, जिसे स्थानीय तौर पर महावट कहा जाता है, महावट कहा जाता है कि कुल मात्रा कम होती है, लेकिन ये रबी की फसलों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। प्रायद्वीपीय भागों में शीत ऋतु स्पष्ट नहीं होती है। समुद्री पवनों के प्रभाव के कारण शीत ऋतु में भी यह तापमान के प्रारूप में न होकर बराबर परिवर्तन होता रहता है। बात करते हैं ग्रीष्म ऋतु की। ग्रीष्म ऋतु सूर्य के उत्तर की ओर सूर्य के उत्तर की ओर आभासी गति के कारण भूमंडलीय ताप पट्टी उत्तर की तरफ खिसक जाती है। मार्च से मई तक भारत में ग्रीष्म ऋतु होती है। ताप पट्टी के स्थानांतरण के प्रभाव का पता भिन्न अक्षांशों पर मार्च से मई के दौरान रिकॉर्ड किए गए तापमान को देखकर लगाया जा सकता है। मार्च में दक्कन के पठार का उच्च तापमान 38 डिग्री सेल्सियस होता है। अप्रैल में मध्य प्रदेश एवं गुजरात का तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस होता है। मई में देश के उत्तर पश्चिमी भागों का तापमान सामान्यतः 45 डिग्री सेल्सियस होता है। प्रायद्वीपीय भारत में समुद्री प्रभाव के कारण तापमान कम होता है, यानी अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तापमान होता है। देश के उत्तरी भाग में ग्रीष्मकाल में तापमान में वृद्धि होती है तथा वायुदाब में कमी आती है। मई के अंत में उत्तर पश्चिम में थार के रेगिस्तान से लेकर पूर्व एवं दक्षिण पूर्व में पटना एवं छोटा नागपुर पठार तक एक एक कम वायुदाब का लंबवत क्षेत्र उत्पन्न होता है उत्पन्न होता है। पवन तंत्र का परिसंचरण इस गर्त के चारों ओर प्रारंभ होता है। लू ग्रीष्मकाल की एक प्रभावी लक्षण है। ये धूल भरी गर्म एवं शुष्क पवनें होती है जो कि दिन के समय भारत के उत्तर एवं उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में चलती हैं। कभी कभी ये देर शाम तक जारी रहती है। इस हवा का प्रभाव सीधा घातक भी हो सकता है।
उत्तरी भारत में मई महीने के दौरान सामान्यतः धूल भरी आंधियाँ आती हैं। ये आंधियाँ अस्थायी रूप से आराम पहुंचाती हैं क्योंकि ये तापमान को कम कर देती हैं। अपने साथ ठंडे समीर एवं हल्की वर्षा लाती है। इस मौसम में कभी कभी तीव्र हवाओं के साथ गरज वाली मूसलाधार वर्षा भी होती है। वर्षा भी होती है। इसके साथ प्रायः हिम वृष्टि भी होती है। वैशाख के महीने में होने के कारण पश्चिम बंगाल में इसे काल बैसाखी कहता है, यानी जो लू है इसको हम काल बैसाखी कहते हैं पश्चिम बंगाल में। ग्रीष्म ऋतु के अंत में कर्नाटक एवं केरल में प्रायः पूर्वी मानसूनी वर्षा होती है। इसके कारण आम जल्दी पक जाते हैं, इसे आम्र वर्षा कहते हैं। यानी कर्नाटक एवं केरल में इसे आम्र वर्षा कहते हैं, इसके कारण आम जल्दी पक जाते हैं। अब वर्षा ऋतु या मानसून का आगमन, अब इसको देखते हैं। वर्षा ऋतु या मानसून का आगमन। जून के प्रारंभ में उत्तरी मैदान के निम्न दाब की अवस्था तीव्र हो जाती है। यह दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनों को आकर्षित करता है। ये दक्षिण पूर्व व्यापारिक पवनें जैसे दक्षिणी समुद्रों के उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उत्पन्न होती है। चूँकि ये पवनें गर्म महासागरों के ऊपर से होकर गुजरती हैं, इसलिए ये अपने साथ इस महाद्वीप में बहुत अधिक मात्रा में नमी लाती हैं। ये पवनें तीव्र होती हैं तथा 30 किलोमीटर प्रति घंटे के औसत वेग से चलती हैं। सुदूर उत्तर पूर्वी भाग को छोड़कर ये मौसमी पवनें देश के शेष भाग में लगभग एक महीने में पहुँच जाती हैं। दक्षिण पश्चिमी मानसून भारत में अंतर प्रवाह यहाँ के मौसम को पूरी तरह परिवर्तित कर देता है। मौसम के प्रारंभ में पश्चिमी घाट के पवन पवनमुखी भागों में भारी वर्षा लगभग 250 सेंटीमीटर से अधिक होती है। दक्कन का पठार एवं मध्य प्रदेश के कुछ भाग में भी वर्षा होती है। यद्यपि ये क्षेत्र वृष्टि छाया क्षेत्र में आते हैं, इन मौसम की मौसम की अधिकतर वर्षा देश के उत्तर पूर्वी भागों में होती है। खासी पहाड़ी के दक्षिण श्रृंखलाओं में स्थित मासिनराम विश्व में सबसे अधिक औसत वर्षा प्राप्त करता है। गंगा की घाटी में पूर्व से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा घटती जाती है। राजस्थान एवं गुजरात के कुछ भागों में बहुत कम वर्षा होती है।
मानसून से संबंधित एक अन्य परिघटना है वर्षा में विराम। इस प्रकार इसमें आर्द्र एवं शुष्क दोनों तरह के अंतराल होते हैं। दूसरे शब्दों में मानसूनी वर्षा एक समय में कुछ दिनों तक ही होती है। इसमें वर्षा रहित अंतराल भी होते हैं। मानसून में आने वाले विराम मानसूनी गर्त की गति से संबंधित होते हैं। विभिन्न कारणों से गर्त एवं इसका अक्ष उत्तर एवं दक्षिण की ओर खिसकता रहता है, जिसके कारण वर्षा का स्थानिक वितरण सुनिश्चित होता है। जब मानसून के गर्त का अक्ष मैदान के ऊपर होता है तब मानसून के ऊपर होता है। होता है तब इन भागों में वर्षा अच्छी होती है। दूसरी ओर जब अक्ष हिमालय के समीप चला जाता है तब मैदानों में लंबे समय तक शुष्क अवस्था रहती है। तब हिमालय की नदियों के पर्वतीय जल जल ग्रहण क्षेत्रों में विस्तृत वर्षा होती है होती है। इस भारी वर्षा वर्षा के कारण मैदानी क्षेत्रों में विनाशकारी बाढ़ें आती हैं एवं जान माल की भारी क्षति होती है। उष्णकटिबंधीय निम्न दाब की तीव्रता एवं आवृत्ति भी मानसूनी वर्षा के मात्रा समय को निर्धारित करती है। यह निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनता है तथा मुख्य स्थलीय भाग को पार कर जाता है। यह गर्त निम्न दाब के मानसून गर्त के अक्ष के अनुसार होता है। अनुसार होता है। मानसून को इसकी निश्चितता के लिए जाना जाता है। शुष्क एवं आर्द्र स्थितियों की तीव्रता एवं आवृत्ति एवं समय काल में भिन्नता होती है। इसके कारण यदि एक भाग में बाढ़ आती है तो दूसरे भाग में सूखा पड़ता है। इसका आगमन एवं वापसी प्रायः अव्यवस्थित होता है। इसलिए यह कभी कभी देश के किसानों के कृषि कार्यों को अव्यवस्थित कर देता है। मानसून की वापसी या परिवर्तनीय मौसम। मानसून की वापसी या परिवर्तनीय मौसम। अक्टूबर के नवंबर, अक्टूबर नवंबर के दौरान दक्षिण की तरफ़ सूर्य के आभासी गति के कारण मानसूनी गर्त या निम्न दाब वाला निम्न दाब वाला गर्त उत्तरी मैदानों के ऊपर शिथिल हो जाता है। धीरे धीरे उच्च दाब प्रणाली इसका स्थान ले लेती है। दक्षिण पश्चिमी मानसून शिथिल हो जाते हैं, धीरे धीरे पीछे की ओर हटने लगते हैं। अक्टूबर के प्रारंभ में मानसून पवनें उत्तर के मैदान से हट जाती हैं। अक्टूबर एवं नवंबर का महीना गर्म वर्षा ऋतु से शीत ऋतु में परिवर्तन का काल होता है। मानसून की वापसी होने के आसमान होने से आसमान साफ़ तक तापमान में वृद्धि हो जाती है। दिन का तापमान उच्च होता है जबकि रातें ठंडी एवं सुहावनी होती हैं। स्थल अभी भी आर्द्र होता है। उच्च तापमान एवं आर्द्रता वाली अवस्था के कारण दिन का मौसम अहास्य हो जाता है। इसे सामान्यतः क्वार की उमस के नाम से जाना जाता है। अक्टूबर के उत्तरार्ध में विशेषकर उत्तरी भाग में तापमान तेज़ी से गिरने लगता है। मौसिनराम विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। स्टेलैगमाइट एवं स्टेलैक्टाइट गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है, यानी इन दो गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है। नवंबर के प्रारंभ में उत्तर पश्चिम भारत के उत्तर के ऊपर निम्न दाब वाली अवस्था बंगाल की खाड़ी पर स्थानांतरित हो जाती है। यह स्थानांतरण चक्रवाती निम्न दाब से संबंधित होता है, जो अंडमान सागर के ऊपर उत्पन्न होता है। चक्रवात सामान्यतः भारत के पूर्वी तट को पार करते हैं, जिसके कारण व्यापक एवं भारी वर्षा होती है। ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात प्राय प्राय विनाशकारी होते हैं। गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी नदियों के सघन आबादी वाले डेल्टा प्रदेशों में अक्सर चक्रवात आते हैं, जिसके कारण बड़े पैमाने पर जान जान एवं माल की क्षति होती है। कभी कभी ये चक्रवात उड़ीसा, पश्चिम बंगाल एवं बांग्लादेश के तटीय क्षेत्रों में भी पहुँच जाते हैं। कोरोमंडल तट पर अधिकतर वर्षा इन्हीं चक्रवातों तथा अवदाब से होती है। वर्षा का वितरण। यहाँ पे एक मैप दिया गया है, इसको देख लेते हैं। मानसून का आगमन, यह है मानसून का आगमन। सबसे पहले कहाँ से उठता है मानसून, देखते हैं। ये देखिए, ये पश्चिमी घाट से यहाँ से उठता है एक जून से ये इस पूरे क्षेत्र में मानसून उठता है। उसके बाद पाँच जून तक इस पूरे क्षेत्र में वर्षा होती है। दस से लेकर दस जून तक लगभग पूरे भारत में, पूरे भारत में यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा एरिया, भुवनेश्वर, कोलकाता, पटना, ये सब पूरे एरिया में वर्षा होती है। वैसे पंद्रह जून तक यहाँ पे देखिए जो पाँच जून एक जून है, ये सब जो मानसून प्रारंभ होता है ये पूरे एरिया में वर्षा होती है, ये पूरा जो क्षेत्र है। इसके बाद पंद्रह जून से लेकर यहाँ पे अहमदाबाद, गुजरात,
इस क्षेत्र
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पंद्रह जून।
से ये सब, इन सब क्षेत्रों में वर्षा होती है। इसके बाद फिर एक जुलाई, यहाँ पे राजस्थान का जो तट है, यहाँ पे इन सब क्षेत्रों में वर्षा होती है। तो यानी ये कहा जा सकता है कि पंद्रह, सॉरी, एक जुलाई तक पूरे भारत में वर्षा मानसून आ जाता है सब जगह पे जितना क्षेत्र है। चलिए अब आगे देखते हैं।
अब यहाँ पे दिया है कि एक मैप और है मानसून का अंत।
यहाँ से देखते हैं, ये देखिए पंद्रह सितंबर, इस वाले पूरे पोर्शन से मानसून चला जाता है पंद्रह सितंबर तक ही। इसके बाद यहाँ से एक अक्टूबर, यहाँ से पूरे इस क्षेत्र में यहाँ से मानसून चला जाता है एक अक्टूबर तक। अब देखते हैं हम पंद्रह, पंद्रह अक्टूबर, एक नवंबर, पंद्रह नवंबर से इस पूरे एरिया से मानसून चला जाता है। अब आगे देखते हैं, मानसून चला जाता है और पंद्रह दिसंबर इस वाले एरिया से मानसून चला जाता है। यानी हम कहते हैं कि सितंबर से होता है कि मानसून, मानसून का अंत होने लगता है, उसके बाद आते आते नवंबर में पंद्रह नवंबर तक पूरी तरीके से मानसून वापस लौट जाता है। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए वार्षिक वर्षा भारत में कितनी होती है। यहाँ पे देखिए ये 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है इस पोर्शन में, जो सबसे ज़्यादा नीला ये पोर्शन में वर्षा होती है। ये यहाँ पे हो गया आपका पश्चिमी तट, यहाँ पे 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, जो डार्क ब्लू कलर है। अब देखते हैं यहाँ पे 200 से 400 सेंटीमीटर वर्षा, यहाँ पे ये पूरा क्षेत्र 200 से 4 सेंटीमीटर वर्षा, 400 इस वाले क्षेत्र में वर्षा होती है। यानी यहाँ पे हम कह सकते हैं ये जो पूर्वी भाग है, जैसे त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, 100 से 200, 100 से 200, ये पूरा क्षेत्र 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है यहाँ पे। अब आते हैं 60 से 100, ये 60 से 100 जो पूरा क्षेत्र है। 40 से 60, ये जो एरिया है 40 से 60 सेंटीमीटर वर्षा होती है यहाँ पे, यहाँ पे।
बीस से चालीस, ये देखिए बीस से चालीस बिल्कुल सफेद है, जीरो से बीस सेंटीमीटर वर्षा। तो इस तरीके से आप इस मैपिंग को देख के वहाँ पे जो आपका पॉलिटिकल या मैप होगा, फिजिकल मैप होगा, उसमें आप एक बार ध्यान से देखिएगा कि किस किस क्षेत्र में वर्षा होती है, उसका नाम भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे एक डायग्राम के माध्यम से मोटी मोटा बताया गया है, इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी किस किस क्षेत्र में कितनी वर्षा होती है। यहाँ पे अगर आप एक पॉलिटिकल मैप लेके बैठेंगे तो वहाँ पे आप दर्शा सकते हैं, यानी किस कितना एरिया है, कितना इधर का है, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं। हम पढ़ रहे थे कि वर्षा का वितरण, वर्षा का वितरण पश्चिमी तट के भागों एवं पूर्वी भाग में लगभग 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, किंतु पश्चिमी राजस्थान पश्चिमी राजस्थान एवं इससे सटे पंजाब, हरियाणा एवं गुजरात के भागों में 60 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है, से भी कम वर्षा होती है। दक्षिणी पठार के आंतरिक भागों में सह्याद्री के पूर्व पूर्व में भी वर्षा की मात्रा समान रूप से कम होती है। इन क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा कम क्यों होती है? जम्मू कश्मीर के लेह में भी वर्षा की मात्रा कम, काफी कम होती है। देश के शेष हिस्से में वर्षा की मात्रा मध्यम रहती है। हिमपात हिमालयी क्षेत्रों तक सीमित होता है। मानसून की प्रकृति के परिणाम स्वरूप एक वर्ष से दूसरे वर्ष में होने वाले वार्षिक वर्षा की मात्रा में भिन्नता होती है। वर्षा की विषमता भिन्न वर्षा वाले क्षेत्र जैसे राजस्थान, गुजरात के कुछ भाग तथा पश्चिमी घाटों के वृष्टि छाया प्रदेशों में अधिक पाई जाती है। अतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में बाढ़ें अधिक आती हैं, जबकि निम्न वर्षा वाले क्षेत्रों में सूखे की आशंका बनी रहती है। मानसून एकता का परिचायक। मानसून एकता का परिचायक। आप पहले पढ़ चुके हैं कि हिमालय अत्यंत ठंडी एवं पवनों से भारतीय उपमहाद्वीप की रक्षा करता है। इसके कारण अपेक्षाकृत उच्च अक्षांशों के बावजूद उत्तरी भारत उत्तरी भारत में निरंतर ऊंचा तापमान बना रहता है। इस प्रकार प्रायद्वीपीय पठार में तीनों ओर से समुद्रों के प्रभाव के कारण न तो अधिक गर्मी पड़ती है, न ही अधिक सर्दी। इसे समकारी प्रभाव से उत्पन्न समकारी प्रभाव के कारण तापमान की दिशाओं में बहुत कम अंतर पाए जाते हैं, परंतु फिर भी भारतीय प्रायद्वीप पर मानसून की एकता का प्रभाव बहुत बहुत ही स्पष्ट है। पवन की दिशाओं की ऋतुओं के अनुसार परिवर्तन तथा उससे संबंधित ऋतु की दिशाएं ऋतु चक्रों को एक लय प्रदान करती है। वर्षा की अनिश्चितताएं तथा उसका असमान वितरण मानसून की एक विशिष्ट लक्षण है। विशिष्ट लक्षण है। संपूर्ण भारतीय भूदृश्य, इसके जीव तथा वनस्पति, इसका कृषि चक्र, मानव जीवन तथा उसके त्योहार उत्सव सभी मानसूनी लय के चारों ओर घूम रहे हैं। उत्तर से दक्षिण, पूर्व में पश्चिम तक संपूर्ण भारतवासी प्रतिवर्ष मानसून के आगमन की प्रतीक्षा करते हैं। ये मानसूनी पवनें हमें जल प्रदान कर कृषि की प्रक्रिया में तेजी लाती है एवं संपूर्ण देश को एक सूत्र में बांधती हैं। नदी घाटियां जो इन जलों का संवहन करते हैं उन्हें भी एक नदी घाटी इकाई नाम से जाना जाता है।
चलिए देखते हैं। नीचे दिए गए यहाँ पे अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। नीचे दिए गए स्थानों में किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? यहाँ पे हो जाएगा मासिनराम। ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को क्या कहते हैं? ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को क्या कहते हैं? तो इसे हो जाएगा लू। भारत में मानसून का आगमन निम्नलिखित में से कब होता है? तो इसका हो जाएगा जून के प्रारंभ में। यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में शीत ऋतु की विशेषताएं हैं? गर्म दिन एवं ठंडी रातें। यहाँ पे संक्षेप में प्रश्नों के उत्तर देते हैं, तो इसका उत्तर आप दे सकते हैं किताब को पढ़ के, बहुत छोटे-छोटे हैं।
तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले पार्ट में। फ्रेंड्स अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको हमारा सेशन कैसा लग रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले पार्ट में। Thank you so much. Hello friends, good evening. कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं कि हम सब पढ़ रहे हैं NCERT class9। आज हम पांचवा चैप्टर पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर का नाम है प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य जीव प्राणी। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या आपने कभी अपने स्कूल, घर या आसपास के मैदानों में भली भांति के वृक्ष, झाड़ियां, घास तथा पक्षियों को देखा है? क्या वह एक ही प्रकार के हैं या अलग-अलग तरह के हैं? भारत एक विशाल देश है, अतः इसमें आप अनेक प्रकार की जैव रूपों की कल्पना कर सकते हैं। कर सकते हैं। हमारा देश भारत विश्व के मुख्य बारह जैव विविधता वाले देशों में से एक है। लगभग सैंतालीस हजार विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाने के कारण यह देश विश्व में दसवें स्थान पर और एशिया के देशों में चौथे स्थान पर है। भारत में लगभग पंद्रह हजार फूलों और फूलों के पौधे हैं, जो कि विश्व में फूलों के पौधों की पौधों का छह प्रतिशत है। इस देश में बहुत से बिना फूलों के पौधे हैं, जैसे कि फर्न, शैवाल, एल्गी तथा कवक, फंजाई भी पाए जाते हैं। भारत में लगभग नब्बे हजार जातियों के जानवर तथा विभिन्न प्रकार की मछलियाँ ताजे तथा समुद्री समुद्री पानी की पाई जाती हैं। प्रा, प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है कि वनस्पति का वह भाग जो कि मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होता है, यानी जिसमें मनुष्य की सहायता की जरूरत नहीं होती है।
और जो लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता, जिस पर लंबे समय तक मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता, इसे अक्षत वनस्पति कहते हैं। अतः विभिन्न प्रकार की कृषि कृत फ़सलें, फल, बागान वनस्पति का भाग तो है, परंतु प्राकृतिक वनस्पति नहीं है। यहाँ पे है कि क्या आप जानते हैं, वह वनस्पति जो कि मूल रूप से भारतीय है उसे देशज कहते हैं, लेकिन जो पौधे भारत के बाहर से आए हैं उन्हें विदेशज पौधे कहते हैं। वनस्पति जगत जगत शब्द का अर्थ किसी विशेष क्षेत्र में किसी भी समय पौधे की उत्पत्ति से है। इस तरह प्राणी जगत जानवरों के विषय में बतलाता है। वनस्पति के प्रकार, हमारे देश में निम्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। जैसा है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन तथा झाड़ियाँ, पर्वतीय वन, मैंग्रोव वन, ये वनस्पति के प्रकार हैं। अब हम बात करते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ये वन पश्चिमी घाटों के घाटों के अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में, क्षेत्रों जैसे लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के असम के ऊपरी भागों तथा तमिलनाडु के तट तक सीमित है। ये उन क्षेत्रों में भली भांति विकसित है जहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा के साथ साथ थोड़े समय के लिए शुष्क ऋतु पाई जाती है। इन वनों में वृक्ष 60 मीटर तथा इससे अधिक ऊंचाई तक पहुँचते हैं। चूँकि ये क्षेत्र वर्ष भर गर्म आर्द्र रहते हैं, अतः यहाँ हर प्रकार की वनस्पति, वृक्ष, झाड़ियाँ, लग लताएँ उगती हैं और वनों में इनकी विभिन्न ऊंचाइयों से कई स्तर देखने को मिलते हैं। वृक्षों में पतझड़ होने का कोई निश्चित निश्चित समय नहीं होता है, अतः यह वन साल भर हरे भरे लगते हैं। इन वनों में पाए जाने वाले व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष जैसे आबनूस, जिसे हम एबो, एबोनी कहते हैं, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिंकोना है। यहाँ पे एक मैप दिया गया है। यहाँ पे जैसे उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, पर्वतीय वन, मैंग्रोव, उष्णकटिबंधीय कटीले वन। तो चलिए देख लेते हैं। जो ग्रीन वाला पोर्शन है, जिसे ग्रीन कलर है जितने पोर्शन में, वह उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है। तो देखिए किधर किधर है, किस क्षेत्र में।
यहाँ पे देखिए ये पूर्वी भाग में ये पूरा उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, यानी यहाँ के जो वनस्पतियां हैं साल भर हरी भरी रहती हैं और यहाँ पे पश्चिमी तट और पूर्वी तट दोनों पर भी पाई जाती हैं। यहाँ पे देखिए ये तमिलनाडु का तट है, यहाँ पे फिर पश्चिमी तट, यहाँ पे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। अब देखते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, तो एक अत्यधिक मात्रा में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। ये देखिए पूरा पोर्शन।
अब देखिए कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो ये जो पूरा एरिया है
ये सब उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन इस क्षेत्र में पाए जाते हैं। ये सब। अब आगे देखते हैं पर्वतीय वन। पर्वतीय वन तो आप जानते ही होंगे कि पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाएंगे। ये जैसे जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ये पूरा पोर्शन यहाँ पे देखिए ये पर्वतीय वन पाए जाते हैं। इनकी विशेषताओं के बारे में हम पढ़ेंगे अभी आगे। मैंग्रोव, ये देखिए ये है मैंग्रोव, ये सब मैंग्रोव वन है। अब लास्ट में देखते हैं उष्णकटिबंधीय कटीले वन। तो ये देखिए राजस्थान, गुजरात का ये सब पोर्शन, यहाँ सब कटीले वनस्पतियां पाई जाती हैं। यहाँ पे कटीले वनों का विस्तार है इन सब क्षेत्रों में। चलिए अब आगे देखते हैं। इन वनों में सामान्य रूप से पाए जाने वाले जानवर जैसे हाथी, बंदर, लैमूर और हिरण है। एक सींग वाले गैंडे असम और पश्चिमी बंगाल के दलदली क्षेत्र में मिलते हैं। इसके अतिरिक्त इन जंगलों में कई प्रकार के पक्षी जैसे चमगादड़, कई रेंगने वाले जीव भी पाए जाते हैं। अभी हम जो वनस्पति का पहला प्रकार है उसके बारे में पढ़ रहे हैं। अब देखते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। यहाँ पे देखिए ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है। चित्र के माध्यम से देखिए यहाँ पे दिखाया गया है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो यहाँ पे देखिए कुछ वृक्ष जो है डेढ़ मीटर, फिर यहाँ पे झाड़ी, फिर यहाँ पे पाँच मीटर, फिर नवीन वृक्ष बीस मीटर, कुछ है यहाँ पे वितान परत है यहाँ पे, फिर कुछ वृक्ष चालीस मीटर, निर्गत परत यहाँ पे अधिकतम ऊंचाई साठ मीटर तक के वृक्ष पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंधीय सदाबहारी वन। चलिए आगे देखते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन।
उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ये भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन हैं। इन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं। ये उन क्षेत्रों में विस्तृत है जहाँ 70 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। इस प्रकार के वनों में वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में छह से आठ सप्ताह के लिए अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं। जल की उपलब्धि के आधार पर इन वनों को आर्द्र शुष्क पर्णपाती वनों में विभाजित किया जाता है। आर्द्र तथा शुष्क पर्णपाती यानी दो प्रकार होते हैं इसके, विभाजित किया जाता है। इनमें आर्द्र या नम पर्णपाती उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, वहाँ पे हम देखते हैं वहाँ पे जो नम पर्णपाती पाए जाते हैं, आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। अतः ऐसे देश के पूर्वी भागों, उत्तरी पूर्वी राज्यों, हिमालय के गिरिपथ प्रदेशों, झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ तथा पश्चिमी घाट घाटों के पूर्वी ढलानों पर पाए जाते हैं। यानी जहाँ 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है, यानी आर्द्र पर्णपाती वन इन सब क्षेत्रों में पाए जाते हैं। सागौन इन वनों की सबसे प्रमुख प्रजाति है। बांस, साल, शीशम शीशम, चंदन, रवैर, कुसुम, अर्जुन, सहतूत के वृक्ष व्यापारिक महत्व वाली प्रजातियाँ हैं। शुष्क पर्णपाती वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्षा 70 से 100 सेंटीमीटर के बीच होती है। आर्द्र में कितना हो रही थी वर्षा? 100 से 200, अब यहाँ से 70 से 100 सेंटीमीटर। ये वन प्रायद्वीपीय पठार के ऐसे वर्षा वाले क्षेत्र जैसे उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। यानी बिहार में जो है शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं और उत्तर प्रदेश में भी। विस्तृत क्षेत्रों में प्रायः सागौन, साल, पीपल, नीम के वृक्ष उगते हैं। इन क्षेत्रों के बहुत बड़े भाग कृषि कार्य में प्रयोग हेतु साफ कर लिए जाते हैं। कुछ भागों में पशुचारण भी होता है। इन जंगलों में पाए जाने वाले जानवर प्रायः सिंह, शेर, सुअर, हिरण, हाथी हैं। विविध प्रकार के पक्षी, छिपकली, सांप और कछुए भी यहाँ पाए जाते हैं। अब देखते हैं कटीले वन तथा झाड़ियाँ। कटीले वन तथा झाड़ियाँ झाड़ियाँ। जिन क्षेत्रों में 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है वहाँ प्राकृतिक वनस्पति में कटीले वन तथा झाड़ियाँ पाई जाती हैं। यानी जो कटीले वन होते हैं वहाँ पे 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। इस प्रकार की वनस्पति देश के उत्तर पश्चिमी भागों में पाई जाती है, जिसमें गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा हरियाणा के अर्धशुष्क क्षेत्र सम्मिलित हैं। अकासिया, अकासिया, खजूर जिसे पाम कहते हैं, यूफोरबिया तथा नागफनी यहाँ की मुख्य पादप प्रजातियाँ हैं। इन वनों के वृक्ष बिखरे हुए होते हैं, इनकी जड़ें लंबी तथा जल की तलाश चारों ओर फैली होती है फैली होती है, जिससे वाष्पीकरण कम से कम हो सके। शुष्क भागों में झाड़ियों और कटीले पादप पाए जाते हैं। कटीले पादप पाए जाते हैं। इन जंगलों में प्रायः चूहे, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िए, शेर, सिंह, जंगली गधा, घोड़े तथा ऊँट भी पाए जाते हैं। कटीले वन और झाड़ियाँ इस वाले पोर्शन में ये सब जानवर पाए जाते हैं, यानी इस क्षेत्र में जहाँ पे कटीले वन और झाड़ियाँ पाई जाती हैं वहाँ पे चूहा, खरगोश, लोमड़ी, भेड़िया, शेर, सिंह, जंगली गधा, घोड़े और ऊँट पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं पर्वतीय वन की। पर्वतीय वन पर्वतीय क्षेत्रों में तापमान की कमी तथा ऊंचाई के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति में भी अंतर दिखाई देता है। वनस्पति में जिस प्रकार का अंतर हम उष्णकटिबंधीय प्रदेशों से टुंड्रा की ओर देखते हैं, उसी प्रकार का अंतर पर्वतीय भागों में ऊंचाई के साथ साथ देखने को मिलता है। एक हजार से दो हजार मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। यानी जहाँ जो वृक्ष होते हैं पर्वतीय भागों की ऊंचाई और वृक्षों की ऊंचाई जो होती है एक हजार से दो हजार मीटर मीटर तक की होती है। इनमें चौड़ी पत्ते वाले ओक, चेस्टनट जैसे वृक्षों की प्रधानता होती है। पंद्रह सौ से तीन हजार मीटर की ऊंचाई के बीच वृक्ष शंकुधारी शंकुधारी वृक्ष जैसे चीड़, पाइन, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सीडर आदि पाए जाते हैं। ये वन प्रायः हिमालय की दक्षिणी ढलानों, दक्षिण और पूर्व पूर्व भारत के अधिक ऊंचाई वाले भागों में पाए जाते हैं। अधिक ऊंचाई पर प्रायः शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान पाए जाते हैं मैदान पाए जाते हैं। प्रायः प्रायः छत्तीस सौ मीटर से अधिक ऊंचाई पर समशीतोष्ण वनों तथा घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले लेती है। सिल्वर फर, जूनिपर, पाइन व बर्च इन वनों के मुख्य वृक्ष हैं। जैसे जैसे हिम रेखा के निकट पहुँचते हैं, इन वृक्षों के आकार छोटे होते जाते हैं। अंततः झाड़ियों के रूप के बाद ये अल्पाइन घास के मैदानों में विलीन हो जाते हैं। इसका उपयोग गुज्जर तथा बकरवाल जैसी घुमक्कड़ जातियों द्वारा पशुचारण के लिए किया जाता है किया जाता है। अधिक ऊंचाई वाले भागों में मांस, चिलन घास टुंड्रा वनस्पति का एक भाग है। मांस, लीचन घास टुंड्रा वनस्पति का एक भाग है।
इन वनों में प्रायः कश्मीरी महामृग, चीतरा चीतरा हिरण, जंगली भेड़, खरगोश, तिब्बती बारहसिंघा, याक, हिम तेंदुआ, गिलहरी, रीछ, आइवैक्स, कहीं कहीं लाल पांडा, घने बालों वाली भेड़ तथा बकरियाँ पाई जाती हैं, यानी पर्वतीय वनों में। अब बात करते हैं मैंग्रोव वन। मैंग्रोव, यह वनस्पति तटवर्ती क्षेत्रों में जहाँ ज्वार भाटा आते जाते हैं, सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। मिट्टी और बालू इन तटों पर एकत्रित हो जाती है। घने मैंग्रोव एक पर, एक प्रकार की, एक प्रकार की वनस्पति है, जिसमें पौधों की जड़ों, जड़ें पानी में डूबी रहती हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी नदियों के डेल्टा डेल्टा भाग में इन वनस्पति मतलब यह वनस्पति मिलती है, यानी जो मैंग्रोव वन होता है, गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के तट पर मिलता है मैंग्रोव वन। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, जिनसे मज़बूत लकड़ी प्राप्त होती है। यहीं पे सुंदर, इसी के नाम से, सुंदरी वृक्ष के नाम से वहाँ पे सुंदरवन डेल्टा का नाम पड़ा था। होती है। नारियल, ताड़, केवड़ा एवं एंगार के वृक्ष भी भागों में पाए जाते हैं। इस क्षेत्र का रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है। इसके अतिरिक्त कछुए, मगरमच्छ, घड़ियाल एवं कई प्रकार के सांप भी इन जंगलों में मिलते हैं। बात करते हैं वन्य प्राणी की। वन्य प्राणी वनस्पति की भांति ही भारत विभिन्न प्रकार की प्राणी संपत्ति से भी धनी है। यहाँ जीवों की लगभग नब्बे हज़ार प्रजातियाँ मिलती हैं। देश में लगभग बीस हज़ार से अधिक अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। यह कुल विश्व का तेरह प्रतिशत है। यहाँ मछलियों की दो हज़ार पाँच सौ छियालीस प्रजातियाँ हैं, जो विश्व की लगभग बारह प्रतिशत है। भारत में विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत तक उभयचरी, सरीसृप तथा स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। स्तनधारी जानवरों में हाथी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ये असम, कर्नाटक, केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। एक सींग वाले गैंडे अन्य जानवर हैं जो पश्चिमी बंगाल तथा असम के दलदली क्षेत्रों में रहते हैं। कच्छ के रण तथा थार के मरुस्थल में क्रमशः जंगली गधे जैसे ऊँट, जंगली गधे तथा ऊँट रहते हैं। भारतीय भैंसा, नील गाय, चौंघिया, चौंघी हाँ चौंसी, चौसिंघा, छोटा मृग तथा विभिन्न प्रजातियों वाले हिरण आदि कुछ अन्य जानवर हैं जो भारत जो भारत में पाए जाते हैं। यहाँ बंदरों की भी अनेक प्रजातियाँ पाई जाती हैं।
भारत जीव सुरक्षा अधिनियम सन 1972 में लागू किया गया था, क्या आप जानते हैं? यहाँ पे औषधि पादप देख लेते हैं कौन कौन से औषधि पादप हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लेते हैं। औषधि पादप। भारत प्राचीन समय से अपने मसालों तथा जड़ी बूटियों के लिए विश्वविख्यात रहा है। आयुर्वेद में लगभग 2000 2000 पादपों का वर्णन है। कम से कम 500 तो 500 तो निरंतर प्रयोग में आते रहे हैं। विश्व संरक्षण संघ ने लाल सूची के अंतर्गत तीन सौ बावन पादपों की गणना की है, जिसमें बावन पादप अति संकटग्रस्त हैं और उनचास पादपों को विनष्ट होने का खतरा है। भारत में प्राय औषधि के लिए प्रयोग होने वाले कुछ निम्नलिखित पादप हैं, जैसे सर्पगंधा। यह रक्तचाप निदान के लिए प्रयोग होता है और केवल भारत में ही पाया जाता है, इंपॉर्टेंट है ये सर्पगंधा। जामुन पके हुए फल से सिरका बनाया जाता है जो कि वायुसारी और मूत्रवर्धक है और इसमें पाचन शक्ति के भी गुण होते हैं। बीज का बनाया हुआ पाउडर मधुमेह रोग में सहायता करता है, यानी जो जामुन होता है वह डायबिटीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत महत्वपूर्ण होता है दवा के लिए। बात करते हैं अर्जुन। ताजे पत्तों का निकला हुआ रस कान के दर्द के इलाज में सहायता करता है। यह रक्तचाप की नियमितता के लिए लाभदायक है। यानी जब कान में हमारे दर्द होता है तो यह रस उसका निकाल के कान में डाला जाता है, जिससे दर्द से राहत मिलती है। बात करते हैं बबूल। इसके पत्ते आंख की फुंसी के लिए लाभदायक है। इससे प्राप्त गोद का प्रयोग शारीरिक शक्ति की वृद्धि के लिए होता है, जो बबूल का गोद होता है। बात करते हैं नीम की। नीम जैव और जीवाणु प्रतिरोधक है, इससे हमें बैक्टीरिया से बचाता है नीम की पत्तियां, नीम के पत्तियों का जूस। बात करते हैं तुलसी पादप। जुकाम और खांसी की दवा में इसका प्रयोग होता है तुलसी के पत्ते का। कचनार फोड़ा यानी अल्सर व दमा रोगों के लिए प्रयोग होता है। इस पौधे की जड़ और कली पाचन शक्ति में सहायता करती है कचनार की। अपने क्षेत्र के औषधि पादपों की पहचान करो, कौन से पौधे औषधि के लिए प्रयोग होते हैं और उस स्थान के लोग उनका कौन उस स्थान के लोग उनका कौन सी बीमारियों के लिए प्रयोग करते हैं। प्राकृतिक पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र मनुष्य के जीवन के लिए अनिवार्य है। क्या यह संभव है कि प्राकृतिक पर्यावरण का निरंतर होता रहा है, पर्यावरण का निरंतर होता जा रहा विनाश रोका जा सके? हो सकता है संभव, अगर योजनाएं बनाई जाएं और जागरूक किया जाए लोगों को तो।
अब आगे देखते हैं। भारत विश्व का एक अकेला देश है जहाँ शेर तथा बाघ दोनों पाए जाते हैं। भारतीय शेरों का प्राकृतिक वास स्थल गुजरात में गिर जंगल है। बाघ मध्य प्रदेश तथा झारखंड के वनों, पश्चिमी बंगाल के सुंदरवन तथा हिमालयी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। बिल्ली जाति के सदस्यों में तेंदुआ भी शिकारी जानवरों में मुख्य है। हिमालयी क्षेत्रों में पाए जाने वाले जानवर अपेक्षाकृत कठोर जलवायु को सहन करने वाले होते हैं, जो अत्यधिक ठंड में भी जीवित रहते हैं। लद्दाख की बर्फीली ऊंचाइयों में याक पाए जाते हैं, जो गुच्छेदार सींगों वाले बैल जैसा कि जीव है, जिसका भार लगभग एक टन होता है। तिब्बती बारहसिंघा, भारल यानी नीली भेड़, जंगली भेड़ तथा कियांग तिब्बती जंगली गधे भी यहाँ पाए जाते हैं। कहीं कहीं लाल पांडा भी कुछ क्षेत्र कुछ भागों में मिलते हैं। भारत में अनेक रंग बिरंगे पक्षी पाए जाते हैं। मोर, बत्तख, तोता, मैना, सारस तथा कबूतर। कुछ पक्षी प्रजातियाँ हैं जो देश के वनों तथा आर्द्र क्षेत्रों में रहती हैं। हमने अपनी फ़सलें जैव विविध पर्यावरण से चुनी हैं, चुना, चुनी है। यानी खाने योग्य पौधों के नीचे से हमने बहुत से औषधि पादपों का प्रयोग कर उनका चुनाव किया है। दूध देने वाले पशु भी प्रकृति द्वारा दिए गए बहुत सारे जानवरों से चुने गए हैं। जानवर हमें बोझा ढोने, कृषि कार्य, यातायात के साधन के रूप में मदद करते हैं। मदद करते हैं। इनसे मांस एवं अंडे भी प्राप्त होते हैं। मछली से पौष्टिक आहार मिलता है। बहुत से कीड़े मकोड़े फ़सलों, फलों और वृक्षों के परागण में मदद करते हैं और हानिकारक कीड़ों पर जैविक नियंत्रण रखते हैं। प्रत्येक पर, प्रजाति का पारिस्थितिक पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः उनका संरक्षण अनिवार्य है। जैसा कि पहले बताया गया है कि मनुष्यों द्वारा पादपों और जीवन जीवन के अत्यधिक उपयोग के कारण पारिस्थितिकी तंत्र असंतुलित हो गया है। लगभग तेरह सौ पादप प्रजातियाँ संकट में हैं और बीस प्रजातियाँ विनष्ट हो चुकी हैं। काफ़ी वन्य जीव प्रजातियाँ भी संकट में हैं और कुछ विनष्ट हो चुकी हैं। पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण लालची व्यापारियों का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है। रासायनिक और औद्योगिक अवशिष्ट तथा तेजाबी जमाव के कारण प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, कृषि तथा निवास के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का कारण है। यानी जो अंधाधुंध कटाई हो रही है, यह पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का कारण है।
कारण है। अपने देश की पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए सरकार के कई, सरकार ने कई कदम उठाए, जैसे देश में 18 जीवमंडल नीचे हैं, यानी आरक्षित क्षेत्र हैं, जिसे हम बायो रिजर्व क्षेत्र कहते हैं। इनमें से 12 सुंदरवन, नंदा देवी, मन्नार की खाड़ी, नीलगिरी, नोकरेक, ग्रेट निकोबार, सिमलीपाल, पचमढ़ी, अचनकमर, अमरकंटक, अगस्त्यमलाई, कंचनजंगा, पन्ना की गणना विश्व के जीवमंडल नीचे में की गई है। अब आगे देखते हैं। यहाँ पे वन्य जीव प्राणी मतलब कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, यहाँ पे दिया गया है, तो हम देख लेते हैं। यहाँ पे जो रेड कलर से है वन्य जीव प्राणी उभयवन है, यानी यहाँ पे पाए जाते हैं। तो कहाँ कहाँ पे हो गया, जैसे यहाँ पे हो गया पेरियार, मुडुमलाई, देखते हैं अटूनगरम, पोचेरम, कवाल, इन सब क्षेत्रों में वन्य जीव प्राणी अभयवन पाए जाते हैं। जैसे यहाँ पे चंदका, चंद्रप्रभा, सरिस्का, गोरुमारा, तो इन सब क्षेत्रों में वन्य प्राणी उभयवन अभयवन पाए जाते हैं। अब हम देखते हैं पक्षी अभयवन, यानी पक्षियाँ कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, किन किन क्षेत्रों में। तो यहाँ पे ये देखिए वेदांत वेदांथंगल है, यहाँ पे रंगांडी रंगाडितु यहाँ पर पाई जाती हैं पक्षियाँ। और आगे देखते हैं, यानी पक्षियाँ इन्हीं दो क्षेत्रों में पाई जाती हैं, यहाँ पे और यहाँ पे। अब बात करते हैं नेशनल पार्क की। तो नेशनल पार्क जैसे यहाँ पे बांदीपुर नेशनल पार्क हो गया, Rajgir, Shivpuri, Kanha national park, Tadoba national park, उसके बाद संजय गांधी नेशनल पार्क, उसके बाद यहाँ पे केवलादेव रणथंभौर नेशनल पार्क, यहाँ पे Manas national park, Kaziranga national park, Dudhwa national park, Corbett national park, Rajaji national park, Dachigam national park, ये सब नेश-, यह सब नेशनल पार्क हैं। तो ये सब नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में एक लिस्ट के माध्यम से बताने की कोशिश कीजिएगा, जिससे आपको याद भी हो जाएगा कई बार लिखने के बाद। तो ये ज़रूर हमें बताइएगा कि ये सब नेशनल पार्क किस राज्य में पाए जाते हैं, किन किन राज्यों में। चलिए अब आगे देखते हैं।
बीस में देखते हैं दूसरा पॉइंट। सन उन्नीस सौ बानवे बानवे से सरकार द्वारा पादप उद्यानों को उद्यानों को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता देने की योजना बनाई गई है 1992 से। शेर संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण तथा पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए कई योजनाएँ बनाई गई हैं। और 103 नेशनल पार्क 535 वन्यजीव प्राणी अभयवन और कई चिड़ियाघर राष्ट्र की पादप और जीव संपत्ति की रक्षा के लिए बनाए गए हैं। अब हम सभी को अपनी अतिजीविता के लिए प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र के महत्व को समझना चाहिए। यह तब संभव जब प्राकृतिक पर्यावरण का अंधविश्वास तत्काल समाप्त कर दिया जाए। यहाँ पे 18 जो जीव मंडल नीचे हैं आरक्षित क्षेत्र यहाँ पे दिखाया गया है, जैसे सुंदरवन, मन्नार की खाड़ी, नीलगिरी, नंदा देवी, नोकरेक, ग्रेट निकोबार, मानस, सिमलीपाल, दिहांग, दिबांग और सॉरी डिब्रू डिब्रू सिखोवा, अगस्त्यमलाई, कंचनजंगा, पंचमढ़ी, अचनक कमर, अमरकंटक, कच्छ, ठंडा रेगिस्तान, शेषा शेषाचलम, पन्ना। प्रवासी पक्षियों के बारे में पढ़ लेते हैं। प्रवासी पक्षी भारत के कुछ दलदली भाग प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है। शीत ऋतु में साइबेरियन सारस बहुत संख्या में यहाँ आते हैं। पक्षियों का एक मनपसंद स्थान कच्छ का रण है, जिस स्थान पर मरुभूमि समुद्र से मिलती है वहाँ लाल सुंदर कलंगी वाले फ्लैम फ्लेमिंगोए हजारों की संख्या में आती हैं। खारे कीचड़ के ढेर बनाकर उसमें घोंसले बनाती हैं और बच्चों को पालती हैं। देश में अनेकों दर्शनीय दृश्यों में से यह भी एक है। यह हमारी कीमती धरोहर नहीं है। चलिए कुछ यहाँ पे प्रश्न दिया गया है, अभ्यास प्रश्न। यहाँ पे है पहला कि रबड़ किस प्रकार की वनस्पति से संबंधित है, तो इसका हो जाएगा उष्णकटिबंधीय वर्षावन। सिंकोना वृक्ष के लिए कितनी वर्षा, सिंकोना के वृक्ष कितनी वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सौ सेंटीमीटर। आगे देखते हैं सिमलीपाल जीव मंडल नीचे कौन से राज्य में है, तो इसका उत्तर हो जाएगा उड़ीसा। यहाँ पे है कि कौन से जीव मंडल नीचे विश्व के जीव मंडल नीचों के लिए रखे गए, तो इसका हो जाएगा नीलगिरी। यहाँ पे कुछ छोटे छोटे प्रश्न दिया गया है, इसको आप पैराग्राफ पढ़ के इसको अच्छे से कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगली क्लास में। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you so much.
हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT GEOGRAPHY CLASS9 की। तो फ्रेंड्स, आज हम लास्ट चैप्टर पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है जनसंख्या। तो आज हम जनसंख्या के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। क्या आप मानव रहित विश्व की कल्पना कर सकते हैं? संसाधनों का उपयोग एवं सामाजिक एवं सांस्कृतिक वातावरण का निर्माण कौन करता है? समा करता है। समाज एवं अर्थव्यवस्था के विकास में मानव की मानव का महत्वपूर्ण योगदान होता है। मानव संसाधनों का निर्माण एवं उपयोग तो करता ही है, वे स्वयं भी विभिन्न गुणों वाले संसाधन भी होते हैं। कोयला तब तक चट्टान का एक टुकड़ा था जब तक कि मानव ने उसे प्राप्त करने की तकनीक का आविष्कार करके उसे एक संसाधन नहीं बनाया। यानी कोयला जो है वह एक पत्थर का टुकड़े टाइप का था, तब तक था जब तक कि इंसानों ने उसे एक संसाधन नहीं बनाया, उसे उपयोग में नहीं लाया। तो जो इंसान है वह भी एक इंपॉर्टेंट गुणों वाला संसाधन माना जाता है। नहीं बनाया। प्राकृतिक घटनाएँ जैसे बाढ़ एवं सुनामी जब किसी घनी आबादी वाले गाँव या शहर को प्रभावित करते हैं तभी वो आपदा बनते हैं। यानी आपदा तब बनता है जब ये किसी घनी आबादी गाँव शहर को प्रभावित करते हैं, यानी नुकसान करते हैं, जान माल की हानि करते हैं, तभी हम उसे आपदा कहते हैं। इसलिए सामाजिक अध्ययन में जनसंख्या एक आधारी तत्व है। यह एक संदर्भ बिंदु है जिससे दूसरे तत्वों का अवलोकन किया जाता है तथा उसके अर्थ एवं महत्व ज्ञात किए जाते हैं। संसाधन, आपदा एवं विनाश का अर्थ केवल मानव के लिए ही महत्वपूर्ण है। उसकी संख्या, वितरण, वृद्धि एवं विशेषताएँ, गुण पर्यावरण के सभी स्वरूपों को समझने तथा उनकी विवेचना करने के लिए मूल पृष्ठभूमि प्रदान करते हैं। मानव पृथ्वी के संसाधनों का उत्पादन एवं उपभोग करता है, इसलिए यह जानना आवश्यक है कि एक देश में कितने लोग निवास करते हैं, वे कहाँ और कैसे रहते हैं, उनकी संख्याओं में वृद्धि क्यों हो रही है तथा उनकी कौन-कौन सी विशेषताएँ भारतीय जन जनगणना हमारे देश की जनसंख्या से संबंधित जानकारी हमें प्रदान करती है। आगे देखते हैं जनसंख्या का आकार एवं वितरण।
जनसंख्या का आकार एवं वितरण। भारत की जनसंख्या का आकार एवं संख्या के आधार का आधार पर वितरण। मार्च 2011 तक भारत की जनसंख्या 12,106 लाख थी, जो कि विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5 प्रतिशत थी। यह 12.1 करोड़ लोग भारत के 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर के विशाल क्षेत्र में आसमान के रूप में वितरित हुए हैं। यह जो बत्तीस लाख आठ लाख वर्ग बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, यह विश्व के स्थलीय भूभाग का 2.4 प्रतिशत है। 2011 की जनगणना के अनुसार देश की सभी अधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है, जहां की कुल आबादी 1990 लाख है। उत्तर प्रदेश में देश की कुल जनसंख्या का 16 प्रतिशत हिस्सा निवास करता है। दूसरी ओर हिमालय क्षेत्र के राज्य सिक्किम की आबादी केवल छह लाख ही है। लक्षद्वीप में केवल चौंसठ हजार चार सौ उनतीस चौंसठ हजार चार सौ उनतीस लोग ही निवास करते हैं लक्षद्वीप में। भारत की लगभग आधी आबादी केवल पाँच राज्यों में निवास करती है। जो भारत की लगभग आधी आबादी है सिर्फ पाँच राज्यों में निवास करती है, यानी सबसे ज़्यादा जो लोग रहते हैं उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र में तीसरे नंबर पे बिहार, फिर चौथा बंगाल, फिर आंध्र प्रदेश में। आइए दृष्टि से देखते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, जिसकी आबादी भारत की कुल कुल जनसंख्या का केवल पाँच पॉइंट पाँच पाँच प्रतिशत है। यहाँ पे देखिए मैं चित्र दिया गया है। शेष विश्व सत्तानवे पॉइंट छः परसेंट, जिसमें भारत है टू पॉइंट फोर परसेंट, भारत का हिस्सा जितना है। यहाँ पे जनसंख्या है शेष विश्व जैसे बयासी पॉइंट पाँच प्रतिशत है, जिसमें भारत भारत का प्रतिशत जो है वो सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत है। अब जनसंख्या के आधार पर भारत की जनसंख्या वितरण, सॉरी घनत्व के आधार पर।
घनत्व के आधार पर भारत की जनसंख्या वितरण। जनसंख्या घनत्व अस, जनसंख्या घनत्व असमान वितरण का बेहतर चित्र प्रस्तुत करता है। प्रति इकाई क्षेत्रफल में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। यानी प्रति इकाई क्षेत्रफल में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। भारत विश्व की घनी आबादी वाले देशों में से एक है। क्या आप जानते हैं केवल बांग्लादेश तथा जापान का जनसंख्या घनत्व भारत से अधिक है। जो बांग्लादेश तथा जापान का जनसंख्या घनत्व है वह भारत से अधिक है। बांग्लादेश एवं जापान का जनसंख्या घनत्व ज्ञात कीजिए, ये आप हमें कमेंट में बताइए। इस प्रश्न का उत्तर। 2011 में भारत का जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर था, जहां बिहार का जनसंख्या घनत्व एक हजार एक सौ दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर प्रति किलोमीटर है। वहीं अरुणाचल प्रदेश में यह सत्रह व्यक्ति प्रति किलोमीटर है। चित्र संख्या 6.3 में राज्य स्तरीय जनसंख्या घनत्व के असमान वितरण को दर्शाता है। यहाँ पे देखते हैं, ये है जनसंख्या वितरण। महाराष्ट्र नौ परसेंट, उत्तर प्रदेश सोलह परसेंट, बिहार नौ परसेंट, पश्चिम बंगाल आठ परसेंट, आंध्र प्रदेश सात परसेंट, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान छः परसेंट, कर्नाटक पाँच परसेंट, गुजरात पाँच परसेंट, झारखंड, असम, झारखंड, केरल, उड़ीसा सब तीन परसेंट, पंजाब दो परसेंट, हरियाणा हरियाणा, छत्तीसगढ़ दो परसेंट। अब यहाँ पे देखते हैं कि दिल्ली, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड एक एक परसेंट है सब, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दो परसेंट। तो यहाँ पे इस आधार से जनसंख्या वितरण को दिखाया गया है। अब यहाँ भारत की जनगणना 2011 जनसंख्या घनत्व।
यहाँ पे जो डार्क ग्रीन है, वहाँ पर जो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है 250 से कम, यानी 250 से कम। तो देखते हैं कि कितने राज्यों में 250 से कम व्यक्ति रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। तो यहाँ पे हो गया छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, तीनों इधर हो गया, फिर मेघालय। यहाँ पे 250 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर, सॉरी, प्रति किलोमीटर रहते हैं। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे है कि यहाँ 250 से 500 इस क्षेत्र में जो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रह रहे हैं दो सौ इक्यावन से लेके 500, जो लाइट ग्रीन। चलिए देखते हैं, यहाँ पे असम, त्रिपुरा, उसके बाद गुजरात, दादर नगर हवेली, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड, इन सब क्षेत्रों में 250 से 500 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। अब आगे देखते हैं, 500 से 750, जैसे यहाँ पे तीन राज्य हैं, ऐसे पंजाब हो गया, हरियाणा, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु। यहाँ पे जो लोग हैं 500 से 750 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। अब आगे देखते हैं, 700 से 1000, 750 से 1000 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। यहाँ पे देखते हैं कितने राज्यों में, केरल और उत्तर प्रदेश, केरल, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, सॉरी सॉरी सिर्फ केरल और उत्तर प्रदेश, यहाँ पे साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ से लेकर के एक हजार तक के, एक हजार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। अब देखते हैं कि एक हजार एक से अधिक, यानी एक हजार से अधिक लोग कितने राज्यों में रहते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं, जैसे बिहार, पश्चिम बंगाल, दिल्ली, इन सभी क्षेत्रों में एक हजार से अधिक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है कि 250 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम जनसंख्या घनत्व वाले राज्यों के नाम बताइए। तो देखा हमने छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये सब ऐसे हैं जहाँ पे 250 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम जनसंख्या घनत्व है। चलिए अब आगे देखते हैं।
पर्वतीय क्षेत्र तथा प्रतिकूल जलवायु अवस्थाएँ इन क्षेत्रों की विरल जनसंख्या के लिए उत्तरदायी हैं। किस राज्य का जनसंख्या घनत्व 250 प्रति वर्ग किलोमीटर से भी कम है और क्यों है? तो ये आप हमें बताएँगे। इसका आंसर इसका आंसर क्या होगा? असम एवं अधिकतर प्रायद्वीपीय राज्यों का जनसंख्या घनत्व मध्यम है। पहाड़ी, कटे छटे एवं पथरीले भूभाग, मध्यम से कम वर्षा, छिछली एवं कम उपजाऊ मिट्टी इन राज्यों की जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करती है। यानी ये सब चीजें जो दशाएँ हैं, यह जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करती हैं। उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदानी भाग एवं दक्षिण में केरल का जनसंख्या घनत्व तो बहुत अधिक है, क्योंकि यहाँ समतल मैदान एवं उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है तथा पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है। उत्तरी मैदान के अधिक जनसंख्या घनत्व वाले तीन राज्यों के नाम बताइए। इसका भी आंसर आप हमें देंगे और उस पर जिस जितने आंसर देंगे उतना नीचे लिख दीजिएगा कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि एवं जनसंख्या परिवर्तन की प्रक्रिया। जनसंख्या एक परिवर्तन जनसंख्या एक परिवर्तनशील प्रक्रिया है। आबादी की आबादी की संख्या, वितरण एवं संगठन में लगातार परिवर्तन होता है। यह परिवर्तन तीन प्रक्रियाओं, जन्म, मृत्यु एवं प्रवास के आपसी संयोग के प्रभाव के कारण होता है। जनसंख्या वृद्धि क्या होती है? जनसंख्या का वृद्धि वृद्धि का अर्थ है कि किसी विशेष समय अंतराल में दस वर्षों के दस वर्षों के भीतर किसी देश या राज्य के निवासियों की संख्या में परिवर्तन। इस प्रकार के परिवर्तन को दो प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। पहला सापेक्ष वृद्धि, दूसरा प्रतिवर्ष होने वाले प्रतिशत परिवर्तन द्वारा। प्रत्येक वर्ष या एक दशक में बढ़ी जनसंख्या कुल जनसंख्या में वृद्धि का परिमाण है। पहले की जनसंख्या जैसे 2001 की जनसंख्या को बाद की जनसंख्या जैसे 2011 की जनसंख्या से घटाकर इसे प्राप्त किया जाता है। इसे निरपेक्ष वृद्धि कहा जाता है। जनसंख्या की वृद्धि का दर दूसरा महत्वपूर्ण पहलू है। इसका अध्ययन प्रति वर्ष प्रतिशत में किया जाता है। जैसे जैसे प्रति वर्ष दो प्रतिशत की वृद्धि दर का अर्थ है कि दिए हुए किसी वर्ष की मूल जनसंख्या में प्रत्येक सौ व्यक्तियों पर दो व्यक्तियों की वृद्धि, इसे वार्षिक वृद्धि दर कहा जाता है। भारत की आबादी उन्नीस सौ इक्यानवे में 3610 लाख से बढ़कर 2011 में बारह हजार सौ बारह हजार सौ लाख हो गई है। यहाँ पे इस प्रकार से दिया गया है 2011 तक का।
यहाँ पे जो प्रतिशत है 2011 का 1.64 है। उसके बाद जनसंख्या यहाँ पे दी गई है। तो इस टाइम आपको पूरा नहीं देखना है, बस 2011 का देख लीजिएगा, क्योंकि यही अभी तक यहीं तक जनगणना हुई है, अभी न्यू जनगणना नहीं हुई है। तो इसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे, क्योंकि 2011 का जो जनगणना से रिलेटेड डेटा है वो आपके माइंड में फिट होना चाहिए। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए कि जो जनसंख्या है ये कितनी तेजी से बढ़ी है, सीधा ग्राफ ऊपर गया है और अभी भी बढ़ रही है। इस टाइम भारत जनसंख्या के मामले में पहले स्थान पर आ गया है, पहले चीन था, अब पहले नंबर पर है। अब यहाँ पे पढ़ते हैं कि सारणी 6.1 एवं 6.4 एवं 6.4 ब दर्शाते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी तक जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर नियमित रूप से बढ़ रही थी। ये जनसंख्या में तीव्र वृद्धि की व्याख्या करता है, जो उन्नीस सौ इक्यावन में 3610 लाख से उन्नीस सौ इक्यासी में 6830 लाख हो गई, दुगनी। सारणी सिक्स ज्ञात कीजिए। सारणी सिक्स पॉइंट वन से पता चलता है कि वृद्धि दर में कमी के बावजूद प्रत्येक दशक लोगों की संख्या नियमित रूप से वृद्धि हो रही है, ऐसा क्यों, यहाँ पे पूछा गया है कारण। किंतु वृद्धि, क्योंकि 1981 से वृद्धि दर धीरे धीरे कम होने लगी है, इस दौरान जन्म दर में तेजी से कमी आई है, फिर भी फिर भी केवल 1990 में कुल जनसंख्या में कुल जनसंख्या में 1820 लाख की वृद्धि हुई थी। इतनी बड़ी वार्षिक वृद्धि इससे पहले कभी नहीं हुई थी। इस पर ध्यान देना आवश्यक है कि भारत की आबादी बहुत अधिक है। जब विशाल जनसंख्या में कम वार्षिक दर, दर लगाया जाता है तब इससे इसमें सापेक्ष वृद्धि बहुत अधिक होती है। जब 10 करोड़ जनसंख्या के न्यूनतम दर से वृद्धि होती है तब भी जुड़ने वाले लोगों की जनसंख्या बहुत अधिक होती है। भारत की वर्तमान जनसंख्या में वार्षिक वृद्धि संसाधनों एवं पर्यावरण के संरक्षण को निष्क्रिय करने के लिए पर्याप्त है। इतनी अधिक जनसंख्या बढ़ी है, इस कारण से यह बात कही गई है कि वृद्धि दर में कमी ज, जन्म दर नियंत्रण के लिए किए जा रहे प्रयासों की सफलता को प्रदर्शित करता है। इसके बावजूद जनसंख्या में की तीव्र वृद्धि जारी है। 2045 तक भारत ची, चीन को पीछे छोड़ते हुए विश्व के अधिक आबादी वाला देश बन सकता है। ये डेटा भी गलत साबित हो गया क्योंकि अभी 2023-24 में ही भारत चीन को पीछे छोड़ दिया, इस टाइम पहले नंबर पर है।
भारत जनसंख्या के मामले में। जनसंख्या वृद्धि परिवर्तन की प्रक्रिया, जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन की तीन मुख्य प्रक्रियाएँ हैं, जन्म दर, मृत्यु दर एवं प्रवास। जन्म दर एवं मृत्यु दर के बीच का अंतर जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि है। एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्ति, व्यक्तियों में जितने जीवित बच्चों का जन्म होता है, उसे जन्म दर कहते हैं, यानी एक हज़ार व्यक्तियों का जीवित बच्चों की संख्या। जीवित बच्चों की संख्या जिसे हम जन्म दर कहते हैं। यह वृद्धि का एक प्रमुख घटक है क्योंकि भारत में हमेशा जन्म दर मृत्यु दर से अधिक रहा है। जन्म दर भारत में हमेशा मृत्यु दर से अधिक रहा है। एक वर्ष में प्रति हज़ार व्यक्तियों में मरने वालों की संख्या को मृत्यु दर कहते हैं। यानी एक हज़ार व्यक्तियों में प्रति वर्ष, जैसे एक हज़ार व्यक्तियों पर मरने वाली संख्या को मृत्यु दर कहा जाता है। मृत्यु दर में तेज़ी से गिरावट भारत की जनसंख्या में वृद्धि की दर का मुख्य कारण है। 1980 तक उच्च जन्म दर एवं मृत्यु दर में लगातार गिरावट के कारण जन्म दर एवं मृत्यु दर में काफ़ी बड़ा अंतर आ गया है एवं इसके कारण जनसंख्या वृद्धि दर अधिक हो गई है। 1981 से धीरे धीरे जन्म दर में भी गिरावट आनी शुरू हुई है, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि दर में भी गिरावट आई है। इस प्रकार के चलन का क्या कारण है? जनसंख्या वृद्धि का तीसरा घटक है प्रवास। लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चलने, चले जाने को प्रवास कहते हैं। प्रवास आंतरिक देश के भीतर या अंतर्राष्ट्रीय देशों के बीच हो सकता है। आंतरिक प्रवास जनसंख्या के आकार में कोई परिवर्तन नहीं लाता है, लेकिन यह देश के भीतर जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करता है। जनसंख्या वितरण एवं उसके घटकों को परिवर्तित करने में प्रयास की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्रवास की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भारत में अधिकतर प्रवास ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों की ओर होता है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अपकर्षण पुश कारक प्रभावी होते हैं, अपकर्षण कारक प्रभावी होते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी एवं बेरोजगारी की प्रतिकूल अवस्थाएँ हैं एवं नगर का अभिकर्षण का प्रभाव रोज़गार वृद्धि एवं अच्छे जीवन स्तर को दर्शाता है नगर।
प्रवाह जनसंख्या परिवर्तन का एक महत्वपूर्ण घटक है। ये केवल जनसंख्या के आकार को ही प्रभावित नहीं करता, बल्कि उम्र और लिंग के दृष्टिकोण से नगरीय एवं ग्रामीण जनसंख्या की संरचना को भी परिवर्तित करता है। भारत में ग्रामीण नगरीय प्रवास के कारण शहरों तथा नगरों की जनसंख्या में नियमित वृद्धि हुई है। उन्नीस सौ इक्यावन में कुल जनसंख्या कुल जनसंख्या की सत्रह पॉइंट उनतीस प्रतिशत नगरीय जनसंख्या की थी। 2011 में बढ़कर इकतीस पॉइंट अस्सी प्रतिशत हो गई। एक दशक 2001 से 2011 के भीतर 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों में, नगरों की संख्या 35 से बढ़कर तिरपन हो गई है। किशोर जनसंख्या किशोर जनसंख्या भारत की जनसंख्या का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है इसकी किशोर जनसंख्या का आकार। यह भारत की कुल जनसंख्या का पांचवा भाग है। किशोर प्राय 10 से 19 वर्ष की आयु के वर्ग के होते हैं। भविष्य के सबसे महत्वपूर्ण मानव संसाधन है। किशोरों के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ बच्चों तथा वयस्कों से अधिक होती है। कुपोषण से इनका स्वास्थ्य खराब एवं विकास अवरोधित हो सकता है, परंतु भारत में किशोरों को प्राप्त भोजन में पोषक तत्व अपर्याप्त होते हैं। अपर्याप्त होते हैं। बहुत सी किशोर बालिकाएँ बालिकाएँ रक्तहीनता से पीड़ित रहती हैं। विकास की प्रक्रिया में उनकी समस्याओं पर, उनकी समस्याओं पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जाता है, नहीं दिया गया। किशोर बालिकाओं को अपनी समस्याओं के प्रति संवेदनशील बनाना चाहिए। शिक्षा के प्रसार तथा इनमें सुधार के द्वारा उनमें इन समस्याओं के प्रति जागरूकता बढ़ाई जा सकती है। जैसे शिक्षा के प्रसार के माध्यम से और सुधार के माध्यम से जागरूकता बढ़ाई जा सकती है। अब देखते हैं राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधारा जा सकता है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम आरंभ किया। परिवार कल्याण कार्यक्रम जिम्मेदार तथा सुनियोजित पितृत्व को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 कई वर्षों के नियोजित प्रयासों का परिणाम है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2014 वर्ष से कम आयु के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने, शिशु मृत्यु दर के प्रति एक हजार से एक हजार से तीस तीस से कम करने वाले व्यापक स्तर पर टीकारोधी बीमारियों से बच्चों को छुटकारा दिलाने, लड़कियों की शादी की उम्र को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित करने तथा परिवार नियोजन को एक जन केंद्रित कार्यक्रम बनाने के लिए नीतिगत ढांचा प्रदान करता है। जनसंख्या नीति 2000।
तो यहाँ अभ्यास प्रश्न दिया गया है, इसको हम देख लेते हैं।
तो पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवास प्रवास आबादी की संख्या, वितरण एवं संरचना में परिवर्तन लाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ग, प्रस्थान एवं आगमन दोनों क्षेत्रों में। दूसरा है कि जनसंख्या में बच्चों का एक बहुत बड़ा अनुपात है, निम्नलिखित में से यह किसका परिणाम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उच्च जन्म दर। तीसरा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जनसंख्या वृद्धि का परिमाण दर्शाता है? तो यहाँ पे हो जाएगी कि जनसंख्या वृद्धि, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जनसंख्या की वृद्धि दर। चौथा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार एक साक्षर व्यक्ति वह है, इसका सही उत्तर हो जाएगा घ, जो पढ़ना लिखना एवं अंकगणित तीनों जानता हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं एक नए सिरे से क्लास टेंथ की ज्योग्राफी की एनसीईआरटी में। तो अच्छे से उसको पढ़ेंगे, पहले चैप्टर से शुरू करेंगे और धीरे धीरे करके आपको सारी NCERT GEOGRAPHY की कंप्लीट हो जाएगी। अभी तक चार एनसीईआरटी कंप्लीट हो चुकी है और इसका प्लेलिस्ट भी बन गया है, तो आपको पढ़ना है तो वहाँ से जाके पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब मिलते हैं एक नए सिरे से क्लास टेंथ की एनसीईआरटी में। Thank you so much.